जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने परिवार में। कैसे हैं आप लोग बताइए। मैं aditya ranjan आप सभी का तहे दिल से स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार rankers gurukul में। कैसे हो बताओ भाई? बढ़िया, फर्स्ट क्लास। चलिए तो आज मेरे भाई स्वागत है आपके एक नए से प्यारे से सीरीज़ में, और वो है हमारा फॉर्मूला बुक का सीरीज़। और इस सीरीज़ में जो आज का हमारा टॉपिक होने वाला है वो है हमारा surds and indices, यानी घातांक और करनी। पिछली क्लास में जो हमने किया था वो हमने किया था सिंप्लीफिकेशन, और काफ़ी बढ़िया मेरे भाई आप लोगों ने उसके ऊपर में रिस्पॉन्स दिया है। मैं आज सारे वीडियोस के कमेंट जो है वो आप लोगों के पढ़ रहा था, जिस तरीके से आप लोगों ने प्यारे प्यारे कमेंट दिए तो उससे मोटिवेशन जो है थोड़ा और बढ़ा, और surds indices में कुछ और नया करने की हमने सोची कि क्या ऐसा है कि जो surds indices में हम आपको सिखा सकते हैं। अब देखिए, surds indices हो गया और सिंप्लीफिकेशन हो गया, ये दो ऐसे टॉपिक होते हैं जिनमें बच्चे सबसे ज़्यादा कंफ्यूज रहते हैं, सबसे ज़्यादा परेशान रहते हैं, क्योंकि कदम कदम पर इनके ट्रिक्स बदलते हैं, कदम कदम पर इनके मेरे भाई टाइप और वैरायटी बदलते हैं। लेकिन एक पर्टिकुलर कंसेप्ट का होना और मेरे भाई उसको अपने आप में क्लियर करके रखना, वो सबसे बड़ी बात हो जाती है। तो इस चीज़ को मैंने बहुत आसान बनाया है, चाहे मैंने जो एप्लीकेशन पर पढ़ा है उसमें भी अगर आप देखेंगे surds and indices को लेकर तो बहुत ही बेहतरीन तरीके से 160-170 सवालों के माध्यम से जो है पूरा का पूरा क्लैरिफाई हमने रखा है। या फिर आप अगर हमारा फॉर्मूला बुक देखेंगे तो फॉर्मूला बुक जो आप लोगों को अगर मिली है तो उसमें भी surds indices के सारे वैरायटी को बहुत ही आसान तरीके से मैंने एक्सप्लेन किया है। surds indices ऐसा टॉपिक है जो एक क्लास में ख़त्म नहीं हो सकता है, और अगर ख़त्म करने की कोशिश करें तो वो नाइंसाफ़ी होगी आप लोगों के साथ में। इसी वजह से कम से कम उसकी दो क्लासेस ज़रूर लगेंगी, एक आज और एक मेरे भाई नेक्स्ट क्लास कल। ठीक है, क्लास शुरू करने के पहले सभी को विजयदशमी की हार्दिक शुभकामनाएं, हैप्पी दशहरा भाई सभी को। ठीक है, विजयदशमी जो होता है यहाँ पर बुराई पर अच्छाई की जीत होती है, और आज ही के दिन यहाँ पे रावण का वध किया था भगवान श्री राम ने, और दुर्गा माता ने जो है यहाँ पर वो एक बहुत बड़े राक्षस थे, ठीक है, तो उनका मेरे भाई वध किया हुआ था, और आज के दिन जो है काफ़ी खास माना जाता है हमारे सनातन धर्म में। तो आप सभी को इसकी बहुत बहुत शुभकामनाएं। यहाँ पे भारत में जो है बुराई के ऊपर में अच्छाई का जीत का जो प्रतीक होता है वो हमारा यहाँ पर विजयदशमी का दिन होता है। ठीक है, तो सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं। फटाफट वीडियो को दोस्त लाइक कर लीजिए यहाँ पे, और जहाँ पर भी शेयर करना है कर लीजिएगा। ठीक है, चलिए आइए तो शुरू करते हैं। यहाँ पर surds and indices का आज हमारा प्यारा सा टॉपिक है, और आज मेरे भाई इतना यकीन आप लोगों को मैं दिला देता हूं कि आज के सेशन में आप इतना कुछ सीखने वाले हैं, इतना कुछ सीखने वाले हैं, इतना कुछ सीखने वाले हैं कि आप एक्सपेक्ट भी नहीं किए होंगे कि सर इतना कुछ हमें जानने को मिल जाएगा। जी हाँ बिल्कुल, बहुत कुछ आप जो है वो सीखने वाले हो, ये मेरा गारंटी है आप लोगों से। ठीक है, तो मेरे भाई शुरू करते हैं आज के सीरी, सीरीज को। ठीक है, और यहाँ पर जो है आप लोगों का पूरा, जैसे मैंने प्रॉमिस किया था कि मैं पूरा का पूरा फॉर्मूला बुक आप लोगों के लिए आसान कर दूंगा, पूरा का पूरा फॉर्मूला बुक जो है आप लोगों के लिए बहुत आसान पढ़ा कर उसे कर देंगे, ताकि कहीं पर किसी प्रकार की फॉर्मूला बुक को पढ़ने में आपको दिक्कत ना आए और सारा कंसेप्ट जो है वो आपको मिलता चला जाए। ठीक है, एक तुम्हारी बिंदी के नाम से यहाँ पर है कि सर उड़ती पतंग को किसने रोका है, हाल उसका पूछो जो कभी नहीं सफर में रुका है। क्या बात है, बहुत शानदार जी, बहुत अच्छी बात है यहाँ पे। <clears throat> ठीक है, और इस बात के लिए आपने सौ रुपये का सुपर चैट किया है, चलो बढ़िया है। तो यहाँ पर अगर हम आगे बढ़ते हैं दोस्त यहाँ पे, तो सबसे पहले आज जो हमारा है surds indices का टॉपिक, हम लोग सीधा सीधा अपना फॉर्मूला बुक देखते हैं एक बार और फॉर्मूला बुक से समझते हैं, सारी बातों को जानते हैं, सीखते हैं। तो फटाफट कॉपी कलम उठा लीजिए और यहाँ पर सीखना शुरू कर दीजिए। ठीक है, कॉपी कलम उठा लीजिए, क्योंकि जितनी चीज़ें पढ़ाने वाले हैं बहुत ईमानदारी के साथ पढ़ाएंगे, बहुत अच्छे तरीके से पढ़ाएंगे, और ये आप लोगों के लिए जनाब सीखना बहुत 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 ज़रूरी हो जाता है। ठीक है, आ जाइए। तो ये हमारा शुरू होता है मेरे भाई आज का सेशन, आज का प्यारा सा यहाँ पर जो सेशन है सरलीकरण। पहले हमें ये बता दीजिए कि आपको पूरा प्रॉपर तरीके से दिख रहा है, एक एक चीज़ यहाँ पर क्लैरिफाइड है। ठीक है, आइए। तो सिंप्लीफिकेशन बड़ा भाई है और बड़े भाई का मेरे भाई एक छोटा भाई है और उसका नाम क्या है हमारा, surds and indices है यहाँ पे, घातांक और करनी। मेरे भाई सबसे पहले यहाँ पर क्या होता है, surds हम किसे कहते हैं और indices हम किसे कहते हैं वो देखिए। क्या तो अगर हम बात करते हैं यहाँ पर तो indices को हम कहते हैं घातांक, और इसका मतलब होता है कि जब भी पावर हमारा एक से ज़्यादा हो तो उसे हम क्या बोलेंगे, तो उसे हम यहाँ पर घातांक बोलेंगे। ठीक है, और surds का मतलब क्या हो गया यहाँ पर, तो पावर जब भी हमारा एक से कम हो तो उसे हम यहाँ पर एक तरीके से surds बोलेंगे। यानी surds का मतलब हो गया जितने भी रूट वाले सवाल हो गए, जैसे अगर हम रूट थ्री की बात करते हैं तो उसका मतलब थ्री का पावर वन बाई टू। ठीक है, तो जब पावर हमारा एक से कम होता है, एक से छोटा होता है तो वो surds कहलाता है, पावर एक से बड़ा होता है तो वो indices कहलाता है, और दोनों मिल जाते हैं तो एक बड़े प्यारे से छोटे से टॉपिक का निर्माण करते हैं और वो हमारा surds और indices है। फॉर्मूला बुक में ये हमारा चैप्टर है और ये surds indices आपको फॉर्मूला बुक में कहाँ पे मिलेगा, तो फॉर्मूला बुक जो हमारा सेकंड एडिशन है उसमें सेवन नंबर चैप्टर है, सेवन नंबर चैप्टर में मिलेगा। ठीक है, अब अगर हम बात करते हैं यहाँ पर, देखो हम बकवास की बातें कभी नहीं लिखते अपनी किताब में, वो बातें हमेशा लिखते हैं जो बच्चे के यूज में आता है, जिसको पढ़कर वो सिलेक्शन ले सकता है। मेरे लिए मेरी किताब का एक एक लाइन बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है यहाँ पे। ठीक है, क्योंकि एक एक लाइन के जगह पर इंपॉर्टेंट बातें डालूंगा तो नंबर ऑफ पेजेस कम रहेंगे और आपके लिए रिवीजन करना बहुत ज़्यादा आसान होगा। ठीक है, तो फालतू की बातें कभी आपको किताब में मेरी नहीं मिलेंगी, सिर्फ और सिर्फ रेलिवेंट बातें जो आप उपयोग में लेकर आ सकें।
तो आइए यहाँ पर अगर हम बात करते हैं इंडिसेस के नियम, घात के नियम क्या-क्या होते हैं, तो ये सारे घात के नियम होते हैं आपके यहाँ पर। ये पूरा का पूरा फंक्शन बना होता है। अभी हमको इसमें बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं जाना है, आज हम लोग इस कैटेगरी को कवर नहीं करने वाले हैं। आज हम लोग ये टाइप नंबर वन को छोड़ के हम लोग दोस्त यहाँ से कवर करेंगे। ये क्वेश्चन नंबर दस और दस, ये बीस, बीसवा प्रॉपर्टी के बाद से उन्नीस वाली बातें जो हो गई यहाँ पर, वो हमने सिंप्लीफिकेशन में आपको बता रखा है कि पावर मल्टीप्लाई में हो तो क्या होता है, डिवाइड में हो तो क्या होता है, और कुछ बातें हैं तो वो हम आपको एक नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे। आज की जो वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं वो सारा ये वाला पॉइंट पढ़ने वाले हैं। अगर किसी रूट्स को इनफाइनाइट तक मल्टीप्लाई करें तो क्या होगा, ठीक है। और बहुत प्यारा प्यारा हमने फॉर्मूला भी सारा का सारा यहाँ दे रखा है। अगर किसी रूट को यहाँ पर जो है लिमिटेड टाइम पर हम मल्टीप्लाई करें, इनफाइनाइट तक मल्टीप्लाई करें तो क्या होगा, इनफाइनाइट तक हम डिवाइड करें मेरे भाई तो यहाँ पर क्या होगा। बहुत प्यारा प्यारा दिख रहा है ना, A divided A divided A divided A यहाँ पर, ठीक है। और अगर किसी को जैसे मानो पावर में ये लगा है तो क्या होगा, मल्टीप्लाई करेंगे यहाँ पर तो क्या होगा। ये सारे पॉइंट जो है आज आप लोग पढ़ने वाले हैं एक एक करके एग्जाम्पल के साथ में। ये सारे एग्जाम्पल्स भी हमने बहुत खूबसूरत तरीके से आपको दे रखा है और एक एक पॉइंट हम बताएंगे भी, और फिर एक एक सीरीज करके, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने के पहले एक छोटा सा सवाल हम आपको देते हैं ताकि थोड़ा सा आप लोग फ्रेशअप हो जाओ एक तरीके से और यहाँ पर आगे बढ़ पाओ दोस्त, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला सवाल आप लोगों के सामने है, एनटीपीसी सीबीटी टू पंद्रह छः दो हज़ार बाईस को पूछा गया सवाल। बोला गया चार हज़ार छियानवे प्लस चार हज़ार छियानवे का पावर इतना, चार हज़ार छियानवे का पावर इतना, चार हज़ार छियानवे का पावर इतना, और ये हमसे पूछा गया यहाँ पर कि ये हमारा कौन सा ऑप्शन के बराबर होगा बताइए। सर साफ नहीं दिखाई दे रहा है। देखो दोस्त यहाँ पर कोशिश है पूरा का पूरा कि आपको हम साफ दिखा पाए यहाँ पे, ठीक है भैया, हमारे हाथ में है नहीं, ठीक है। आइए चलिए, तो इस क्वेश्चन का आंसर बताइए कितना होगा। थोड़ी सभी अपनी क्वालिटी को बढ़ा लो, यूट्यूब के सेटिंग में जाके एचडी क्वालिटी को कर लो, तो आप लोगों को थोड़ा और बेहतर तरीके से दिख पाएगा और साफ तरीके से आपको दिख पाएगा, ठीक है। जल्दी बताओ मेरे भाई। थोड़ी सी हमने ब्राइटनेस कम कर दी है कैमरे की तो आपको और अच्छा दिख सकता है, बताइए। तो बोलेंगे सर देखो ये है ना छोटा सा क्वेश्चन है और ये बात को समझना पड़ेगा। सबसे पहले जो पॉइंट समझना है वो हमें क्या समझना है तो वो हम आपको बताते हैं। सबसे पहला पॉइंट यहाँ पर देखिएगा, जैसे आप दो के पावर को लिखते हो तो यहाँ पर क्या हो गया, दो का पावर एक किसके बराबर होता है, दो के। दो का पावर मेरे भाई दो किसके बराबर होता है, चार के। दो का पावर तीन होता है किसके बराबर होता है, आठ के। तो उसी तरीके से कुछ कुछ चीज़ें हमें याद रखनी होती है और वो हमें क्या याद रखना होता है, तो हम बोलते हैं सर दो का पावर दस और दो का पावर दस कितना होता है, एक हज़ार चौबीस। इसमें फिर दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा दो हज़ार अड़तालीस और ये बराबर होगा दो के पावर ग्यारह के।
इसमें और मेरे भाई दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा चार हज़ार छियानवे और ये बराबर होगा दो के पावर बारह के यहाँ पे। जैसे इसमें दो से मल्टीप्लाई किए पावर में एक बढ़ गया, दो से मल्टीप्लाई किए पावर में एक बढ़ गया, तो जो दो का पावर दस होता है वो इसके बराबर होता है किसके, तो एक हज़ार चौबीस के। इसमें दो से मल्टीप्लाई करेंगे दो का पावर ग्यारह, दो से मल्टीप्लाई करेंगे इतना होता है। पहला पॉइंट यहाँ पर ये, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आगे के पॉइंट अगर हम किसी दूसरे पॉइंट के बारे में जाने तो वो दूसरा पॉइंट हमारा क्या हो गया, लाइट करना। अगर हम दूसरा पॉइंट यहाँ पर जानते हैं तो नेक्स्ट पॉइंट हमारा क्या हो जाएगा वो देखना। तो नेक्स्ट पॉइंट की अगर हम बात करेंगे तो हम आपसे यहाँ पर ये बोलेंगे कि जैसे मानो कहीं पर तीन के ऊपर मेरे भाई रूट है, या फिर ऐसा हो जाए, ठीक है, या फिर मेरे भाई यहाँ पर ऐसा हो जाए, तो इन सब का मतलब क्या होता है। तो इसका मतलब यहाँ पर ये होता है कि तीन का पावर कितना है तो एक बटे दो है यहाँ पे। इसका मतलब क्या होता है, तीन का पावर कितना है तो एक बटे तीन है यहाँ पे। इसका मतलब क्या होता है, तीन का पावर कितना है तो एक बटे चार है यहाँ पे। ये सारे पावर जो है वो हमें क्या होता है, ध्यान रखने होते हैं, ठीक है। हाँ, नितिन कह रहे हैं सर सही नहीं दिखाई दे रहा है, ब्लर दिखाई दे रहा है। एक बार आप लोग अपने क्वालिटी को बढ़ाइए, इंक्रीज करिए। यहाँ पे थोड़ा सा अपने मोबाइल में सेटिंग का ऑप्शन आता है, वहां से जाके अपने क्वालिटी को बढ़ाएंगे तो आपको साफ दिखेगा, अच्छा दिखेगा, बढ़िया दिखेगा, ठीक है। आ जाइए। तो अब इस सवाल में अगर हम चलते हैं तो हमसे सरलीकरण में बोला गया है, तो हमें इस बात को ध्यान रखना है कि चालीस छियानवे जो होता है वो यहाँ पर किसके बराबर होता है, तो दो के दस पावर के बराबर, सॉरी दो के बारह पावर के बराबर। ये बात को हमें ध्यान रखना है कि सर चालीस छियानवे जो होता है, क्वालिटी सही है, बढ़िया तो है क्वालिटी, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। थोड़ी सी हमने ब्राइटनेस कम कर दी है दोस्त यहाँ पे, अब आपको शायद और अच्छा दिखे थोड़ा पहले की तुलना में। तो ये देखिए हमारा बोला गया चालीस छियानवे, ठीक है। अब सबसे पहली बात अगर हम करते हैं इसको सिंप्लीफाई करना है, इसको बताना है, तो यहाँ पर हम कैसे बताएंगे, तो बोलेंगे सर देखो यहाँ पर ये चालीस छियानवे का जो है यहाँ पर ये पावर हमारा कितना हो जाएगा, तो चालीस छियानवे का पावर एक बटे छः हो जाएगा। अगली संख्या की बात करेंगे तो ये चार हज़ार छियानवे यहाँ पर हो जाएगा, इसका पावर वन बाई फोर हो जाएगा। यहाँ पर ये चार हज़ार छियानवे का पावर कितना हो जाएगा, तो वन बाई थ्री हो जाएगा यहाँ पे। और अगली संख्या चार हज़ार छियानवे का पावर हमारा कितना हो जाएगा, तो वन बाई टू हो जाएगा, ठीक है। सबसे पहली बात चार हज़ार छियानवे दो के पावर बारह के बराबर होती है। दो के कितने पावर के बराबर होती है, तो बारह के बराबर। तो यहाँ पर दो का पावर हम बारह लिखेंगे, लेकिन हम यहाँ देखेंगे तो एक बटे छः है, तो हमें ये भी मेंशन करना पड़ेगा। उसी तरीके से ये दो का पावर बारह है और बाहर में कितना है तो वन बाई फोर है, हमें ये भी लिखना पड़ेगा। ये दो का पावर बारह है, इसके बाहर मेरे भाई वन बाई थ्री है, तो ये लिखना पड़ेगा। ये दो का पावर बारह है, इसके बाहर वन बाई टू है, तो हमें ये लिखना पड़ेगा। बहुत इंपॉर्टेंट सेशन है आज का, मिस मत करना, आखिरी तक देखना, बहुत फायदा होगा।
छः से अगर हम काटेंगे इसे दो बार में तो ये दो का स्क्वायर कितना हो जाएगा? चार। चार से काटेंगे तीन बार में तो दो का क्यूब कितना हो जाएगा? आठ। तीन से काटेंगे चार बार में तो दो का पावर चार कितना हो जाएगा? सोलह। और दो से काटेंगे छह बार में तो दो का पावर छह कितना हो जाएगा? चौंसठ। चौंसठ, सोलह, अस्सी, अट्ठासी और चार कितना हो जाएगा मेरे भाई? बानवे। कौन सा ऑप्शन सही है? तो पहला ऑप्शन ए फॉर आओ कभी हवेली पे। क्या हो जाएगा? तो पहला ऑप्शन हमारा सही होगा, बिल्कुल ए फॉर आओ कभी हवेली पे। तो छोटी सी बात थी जिसका हमें ध्यान रखना था, जिसमें हमें पूरा का पूरा फोकस रखना था यहाँ पे। क्लियर है? ठीक है, तो ये हमारा पहला है surds और indices का सबसे पहला और बेसिक सवाल यहाँ पे। अब दूसरे सवाल की तरफ बढ़ते हैं और दूसरा सवाल यहाँ देखते हैं, जहां पर हमसे कहा गया है कि यहाँ पर root three into root three into root three into root three कितना होगा। आपके एसएससी का पेपर हो, बैंकिंग का पेपर हो या कोई भी पेपर हो, तो उनमें ऐसे क्वेश्चन आते ही आते हैं। अब सबसे पहले चलते हैं अपने फॉर्मूला बुक में और फॉर्मूला बुक में देखते हैं मेरे भाई इसका जिक्र। तो सबसे पहला टाइप यहाँ पर क्या लिखा गया है जरा पढ़िए। <clears throat> सबसे पहले टाइप की अगर हम बात करें तो सबसे पहला यहाँ पर घातांक और नसरनी में लिखा गया infinite series in product type. Infinite series in product type, mobile में एक बार देखना quality. Infinite series in product type यानी कभी किसी संख्या को अगर हम इनफाइनाइट तक मेरे भाई मल्टीप्लाई करें तो इसकी वैल्यू हमारे किसके बराबर में होती है। तो बोला गया solution of this type of question is A, यानी कहने का मतलब जो दिया गया होता है वही आंसर हो जाता है। जो दिया गया होता है क्या होता है मेरे भाई, वही आंसर हो जाता है यहाँ पे। यानी अगर मान लीजिए <coughs> थोड़ा कोऑपरेट करेंगे, तबीयत जो है थोड़ी सी खराब है इसी वजह से, तो मैंने यहाँ पर कहा कि जो दिया गया होता है वही हमारा आंसर हो जाता है। बट ऐसा क्यों होता है, उसके पीछे का हम रीजन जानेंगे। जैसे फॉर्मूला बुक में तो मैंने सीधा सीधा आप लोगों को रिजल्ट दे दिया, लेकिन वो रिजल्ट के पीछे का जो एक्सप्लेनेशन है, या एक तरीके से यूं कह लीजिए कि जो पीछे का लॉजिक है वो क्या है। बहुत लोग इसको रट लेते हैं, मैं बिल्कुल भी नहीं बोलूंगा कि आप लोग सिर्फ रटने के भरोसे पर रहिए। आपको सिर्फ रटना नहीं है, आपको समझना है, आपको सीखना है, आपको जानना है और ये आपका अधिकार है। ठीक है, तो आप यहाँ पर कैसे सीखेंगे, आप यहाँ पर कैसे जानेंगे, देखिए तो जैसे मानो कोई भी पॉइंट है, तो यहाँ पर मैंने क्या कहा, जैसे मानो x नाम का कोई संख्या है और वो हमारा है किसके बराबर, रूट अंडर ए, फिर हमारा रूट अंडर ए, फिर हमारा रूट अंडर ए, और ये दोस्त इनफाइनाइट तक जाता है। दो कैटेगरी बनती है, एक फाइनाइट तक और एक इनफाइनाइट तक। तो ये अगर इनफाइनाइट तक गई तो क्या होगा, तो एक बार दोनों का स्क्वायर करो, स्क्वायर करोगे तो ये किसके बराबर हो जाएगा, एक्स स्क्वायर के, और स्क्वायर करने पे बाहर वाला रूट खत्म हो जाएगा।
तो बाहर वाला रूट खत्म हो जाएगा मेरे भाई। देखिए मैं यहाँ पर स्क्वायर करने को कैसे कह रहा हूँ, मैं यहाँ पर कह रहा हूँ कि आप यहाँ इसका स्क्वायर करिए और ये जो आपको दिया गया है रूट अंडर ए, फिर ये दिया गया है रूट अंडर ए, फिर ये दिया गया है रूट अंडर ए, तो आप यहाँ पर इसको स्क्वायर करिए। भाई मेरे, मैं जब घातांक कहीं पढ़ाऊंगा ना, मैं लॉजिक के साथ पढ़ाऊंगा, मैं रटी रटाई चीज़ें जो रटी रटाई चीज़ें हैं उस पर विश्वास करने को बिल्कुल भी नहीं बोलूंगा। जो भी पढ़ेंगे दस के जगह हम आठ चीज़ें पढ़ेंगे, लेकिन लॉजिक के साथ, पॉइंट के साथ, बिना फालतू के बात किए हुए, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर हो जाएगा। तो यहाँ स्क्वायर करने पे ये रूट खत्म हो जाएगा, तो ये कितना आ जाएगा ए, और फिर यहाँ कितना हो जाएगा रूट अंडर ए, फिर यहाँ रूट अंडर ए, फिर यहाँ रूट अंडर ए, और ये मेरे भाई कहानी जो है वो इनफाइनाइट तक हमारा चलता रहेगा, अनंत तक हमारा चलता रहेगा। अब यहाँ देखोगे तो बोलोगे सर ये एक्स स्क्वायर ए है और ये हमारा ए, ठीक है। अब एक बात बताओ, पूरे समंदर से एक बूंद पानी निकालने से उस समंदर पे कोई प्रभाव पड़ने वाला है? नहीं पड़ने वाला है। पड़ने वाला है? नहीं पड़ने वाला है मेरे भाई यहाँ पे, ठीक है, <clears throat> नहीं पड़ेगा, कहीं पर कोई भी प्रभाव हमारा नहीं पड़ेगा। तो वही बात है, इस अनंत तक ए में से सिर्फ मैंने एक ए निकाल लिया तो कोई प्रभाव पड़ेगा? नहीं पड़ेगा। तो यहाँ root A into root A into root A into root A into infinite, root A into root A into root A into root A infinite, उसकी वैल्यू कितनी मानी थी, थी एक्स मानी थी, तो इस पूरे संख्या के स्थान पर हम एक्स लिख सकते हैं। अब यहाँ से आपका एक्स से खत्म हो जाएगा, तो फाइनली जो एक्स की वैल्यू आएगी वो किसके बराबर आएगी, ए के बराबर। यानी अल्टीमेट दोस्तों जो हम मानते हैं हमारा वही आंसर आ जाता है, या यूं कह लीजिए कि जो हमारा दिया दिया गया होता है ना वही हमारा उत्तर होता है। इसलिए फॉर्मूला बुक में सबसे पहली आइडेंटिटी हमारी शुरू होती है कि यदि किसी संख्या को हम अनंत तक लिखते हैं तो उस अनंत तक का मान हमारा कितना होता है, तो ए होता है। Root seven root seven root seven root seven है तो आंसर सेवन होगा। Root five root five root five root five है तो आंसर फाइव होगा, ठीक है। लॉजिक के साथ मैंने कहा था ना, बिना लॉजिक के तो हम बिल्कुल भी नहीं पढ़ेंगे। तो इसका आंसर हमारा कितना होगा, तो इसका आंसर हमारा ऑप्शन नंबर बी होगा, ठीक है। आज के सेशन को यहाँ पर शुरू से लेकर लास्ट तक देखना है। एक टीटन दास कहते हैं हाई प्राइस हाई प्राइस। मेरे भाई पिछली बार की फॉर्मूला बुक 112 पन्ने की थी, ब्लैक एंड वाइट थी, और वो आप लोगों को एक सौ नब्बे रुपये में मिल रही थी जब लॉन्च हुआ था। इस बार की फॉर्मूला बुक 300 पन्ने की है, पूरा का पूरा कलर है, और वो आपको एक सौ अस्सी रुपये में मिल रहा है। तो पता नहीं आप कौन सा गणित पढ़ रहे हैं कि जहां से आपको ये कीमत ज़्यादा लग रही है। मैं तो कहता हूं कि पूरे भारत में किसी भी दुकान में चले जाओ और जाकर सिर्फ दुकानदार से इतना बोलो, भैया 300 पन्ने की किताब है और कलरफुल किताब है, कितनी रेट होनी चाहिए। 300 से अगर एक रुपया कम बता दे तो आप मेरे से आके बात करना। फोटोकॉपी करवाते हो यार, तुम्हारा फोटोकॉपी भी तुमको सस्ता, मेरे भाई फोटोकॉपी से भी सस्ता रेट में आपको मिल रहा है। ये बताओ, 300 पन्ने की कलर एंड ब्लैक में फोटोकॉपी करवा लो, तुम्हें पता चल जाएगा तीन सौ साढ़े तीन सौ रुपये तुम्हारे खर्च होंगे और एक सौ अस्सी रुपये में तुम्हारी बनी बनाई किताब तुम्हारे घर तक मिल रही है, जहां कंटेंट का तुमसे कोई कीमत ही नहीं लिया जा रहा है, तब तुम्हें महंगा लग रहा है, ठीक है। तो क्या बोलूं दोस्त, यहाँ पे किसी की मेहनत की कोई कद्र है नहीं, तो अब क्या ही कहा जा सकता है। पढ़ने वाले बच्चे पढ़ रहे हैं, खरीदने वाले खरीद रहे हैं, ठीक है, वैल्यू उठाने वाले वैल्यू उठा रहे हैं, फ़ायदा उठाने वाले फ़ायदा उठा रहे हैं। अब आप इन्हीं चक्करों में रहेंगे तो आपका क्या किया जा सकता है, कुछ नहीं, ठीक है।
जियो का रिचार्ज आपको महंगा नहीं लगता, एक सौ अस्सी रुपये की किताब महंगी लगती है आपको, ठीक है। <clears throat> आइए चलिए, अब मुझे यहाँ पर ये बताइए, अब आप बोलेंगे सर ऐसा क्वेश्चन आता है तो जी हाँ बिल्कुल सीडीएस में ये पूछा गया है, आप जरा पढ़िए क्या कहा गया है। रूट चार रूट चार रूट चार रूट चार इनफाइनाइट तक है मेरे भाई, तो आंसर कितना होगा, तो बोलोगे सर चार होगा। तो यानी पहला सवाल ही हमारा फॉर्मूला बुक में दिया है जो कि सीडीएस में पूछा है, ठीक है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अब ये हमारा इनफाइनाइट तक डिवाइड करने की बात कही गई है और यहाँ पर क्या था, इनफाइनाइट तक मल्टीप्लाई किया गया था। मैंने कहा ना दो केसेस बनते हैं और बच्चों को इनका डिफरेंस नहीं पता, इनके बीच का अंतर नहीं पता। अब वो जब अंतर नहीं पता होता है तो वहाँ गच्चा खा जाते हैं। अब ये सारा मल्टीप्लाई में, ये पूरी कायनात जानती है कि भाई यहाँ पर देखो, मैं विद इन सेकेंड फिर से बोल रहा हूँ, अगर एक सेकेंड में मुझे सवाल को सॉल्व करना हो तो कैसे करूँगा, ठीक है। अगर एक सेकंड में इस सवाल को आप सॉल्व करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे, तो x की वैल्यू रूट चार रूट चार रूट चार रूट चार है। जब भी ऐसा केस होता है तो बहुत शानदार तरीके से फिर से कह रहा हूं, फॉर्मूला बुक में दिया गया है कि इनफाइनाइट तक मल्टीप्लाई करने पे इसका आंसर कितना होता है, तो वही होता है जो दिया गया है, यानी आंसर कितना होगा ए। तो इसीलिए इसको इनफाइनाइट तक मल्टीप्लाई करने पर आंसर कितना होगा, तो वही जो दिया गया है। अगर फाइव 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 होता तो आंसर फाइव, सिक्स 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 होता तो सिक्स, सेवन सेवन होता तो सेवन, तो फोर है तो कितना होगा फोर, ठीक है। तो जल्दी से मुझे इसका आंसर बता दीजिए फटाफट कमेंट बॉक्स में कि अगर हम यहाँ root seven root seven root seven यहाँ पे, ठीक है, अगर मेरे भाई ये इनफाइनाइट तक जाएगा आंसर कितना होगा। जल्दी से आंसर बनाते जाओ, जल्दी से, एकदम थोड़ा एनर्जेटिक रखेंगे सेशन को, जल्दी से बनाओ, कितना होगा आंसर, सात सात सात। बहुत शानदार दोस्तों। अब ये हमारा क्या था, तो ये टाइप नंबर हमारा वन था जहां पर हम मल्टीप्लाई कर रहे थे। अब हम टाइप नंबर टू की तरफ बढ़ेंगे जहां पर हम क्या करेंगे तो डिवाइड करेंगे, जहां पर हम क्या करेंगे तो डिवाइड करेंगे। अब ये डिवाइड का नियम हर किसी को नहीं पता, मल्टीप्लाई कायनात जानती है, डिवाइड में बच्चे फंस जाते हैं। इसका भी हमने सॉल्यूशन फॉर्मूला बुक में दिया है। तो आप लोग यहाँ पर देखिए तो डिवाइड में भी बहुत सही तरीके से शुरू में ही जो है हमने फॉर्मूला बुक में यहाँ पर एक पॉइंट डाला था और ये पॉइंट हमने क्या डाला है जरा देखो, फिर इसको प्रूव भी करेंगे। मैं जो भी पढ़ाऊंगा लॉजिक के साथ, बिना लॉजिक के एक भी बात नहीं करूंगा फालतू, समझ गए बात को लेकर, क्योंकि अगर मैंने इस किताब में लिखा है तो सारे प्रूफ मैंने खुद निकाले हैं, उसको समझा है और तब आपको समझाया है यहाँ पे, ठीक है, कि हाँ भैया इंपॉर्टेंट है तभी जानो। अब ए को डिवाइड किया ए से, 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 तो वैल्यू हमारी कितनी आ गई, सही से देख लेना, क्यूब रूट ए आ गई। यानी डिवाइड होगा तो क्या आ गया, क्यूब रूट ए आ गया। डिवाइड हो गया क्या आ गया, तो क्यूब रूट ए आ गया। तो डिवाइड होगा तो क्या होगा, क्यूब रूट 27 होगा। अगर 28 होता क्यूब रूट 28, 29 होता क्यूब रूट 29, 30 होता क्यूब रूट 30। यहाँ पे खेल खत्म दोस्त। यहाँ पे अब बोलोगे सर कैसे हो गया, क्यूब रूट ए कैसे मान ले, अरे बताएंगे हम कैसे मानना है तुम्हें, ठीक है, पढ़ा हम रहे हैं तो सिखाएंगे भी तो हम ही ना यहाँ पे। तो चलिए एक काम करते हैं, x की वैल्यू यहाँ पर देखते हैं, x की वैल्यू क्या है।
तो x की वैल्यू की अगर हम बात करते हैं तो x की वैल्यू हमारा कुछ इस प्रकार हो जाएगा। <clears throat> जैसे मानो यहाँ पर मैंने कहा a हो गया, फिर यहाँ डिवाइड करेंगे, फिर हमारा a हो गया, फिर हम डिवाइड करेंगे, और ये हमारा कहाँ तक जाएगा दोस्तों, अनंत तक। सेम काम करना, एक बार स्क्वायर करना है, तो स्क्वायर करेंगे तो इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, तो इसकी वैल्यू x का स्क्वायर हो जाएगा, और ये हमारा कितना हो जाएगा, तो a हो जाएगा, और डिवाइडेड बाई कितना हो जाएगा, तो वापस से सर हमारा यहाँ पर a डिवाइडेड बाई a, और ये कर करके हमारा इनफाइनाइट तक। अगर हम देखेंगे तो बोलेंगे सर ये देखिए एक्स स्क्वायर की वैल्यू क्या होगी, a, ठीक है, ये हमारा डिवाइड है तो डिवाइड रहेगा सर। पूरे समंदर में से एक बूंद पानी निकालने से कोई प्रभाव पड़ेगा नहीं पड़ेगा, पड़ेगा नहीं पड़ेगा। तो यानी इस पूरे को हम क्या मान लेंगे, x मान लेंगे। इसका मतलब यहाँ पर क्या हो गया, एक्स स्क्वायर की वैल्यू यहाँ पर a upon x हो गई, यानी यहाँ पर अगर हम बात करेंगे तो एक्स क्यूब का मान हमारा a के बराबर हो गया, और अगर एक्स क्यूब का मान a के बराबर हो गया तो यहाँ क्यूब रूट करने पे x का क्यूब रूट x होगा, और यहाँ पर ये क्यूब रूट ऑफ कितना हो जाएगा, तो a हो जाएगा। बस वहां पर मल्टीप्लाई में था तो एक्स स्क्वायर की वैल्यू a into x आ रहा था, यहाँ डिवाइड में है तो एक्स स्क्वायर की वैल्यू a upon x आ रही है, इसलिए x का मान कितना होगा, क्यूब रूट a। तो इसी का प्रूफ हमने फॉर्मूला बुक में सबसे पहले दे दिया, और मैंने क्या कहा कि बच्चों याद रखना है कि जबकि किसी संख्या को यहाँ अनंत तक डिवाइड करोगे तो कितना हो जाएगा, क्यूब रूट ए हो जाएगा। कितना हो जाएगा, क्यूब रूट ए हो जाएगा। इसलिए हमारा इस क्वेश्चन का आंसर कितना होगा, तो यहाँ पर इसका आंसर मेरे भाई क्यूब रूट सत्ताईस होगा। ठीक है, कितना हो जाएगा, क्यूब रूट सत्ताईस हो जाएगा। तो अगर कल के दिन भविष्य में यहाँ पर अगर क्वेश्चन बना के आपको दे दिया जाए कि बताइए दोस्त, यहाँ पर सीधा मैं आपको बोलूं कि यहाँ पर 25 डिवाइडेड बाई यहाँ पर कितना हो जाएगा 25, और डिवाइडेड बाई यहाँ पर आपको लगेगा 25, तो फटाफट अगर ये मानो इनफाइनाइट तक गया तो आंसर बता दो, आंसर हमारा कितना होगा, जल्दी से आंसर बता दो कितना होगा, फटाफट आंसर बताइए कितना होगा। ठीक है, 25 होगा, 125 होगा, 5 होगा, कितना होगा मेरे भाई? तो बोलेंगे सर क्यूब रूट, क्या बोलेंगे सर, क्यूब रूट सर, ये क्यूब रूट होगा सर, और क्यूब रूट कितना हो जाएगा, तो क्यूब रूट 25 हो जाएगा, ये हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। कितना हो जाएगा सर, तो क्यूब रूट 25 हो जाएगा, ये हमारा क्या हो जाएगा सर, करेक्ट आंसर यहाँ पे क्यूब रूट ए। ठीक है, कंसेप्ट नंबर टू क्लियर हुआ आपका। आ जाइए चलिए अब नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पर कि जो चीजें हमारी दी गई हैं यदि वो मल्टीप्लाई में भी ना हो और डिवाइड में भी ना हो, बट वो संख्या खिलवाड़ हमारा पावर के साथ हो रहा हो, जैसे यहाँ root x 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 अनंत तक गया है बाबू, और वो पावर में गया है और इसकी वैल्यू वन बाई टू दे दी गई है, तो एक्स का मान हमारा कितना होगा बताइए, तो एक्स का मान हमारा कितना होगा। हमने कहा सर देखिए ये भी पूरा का पूरा कंसेप्ट हमने आपके लिए फॉर्मूला बुक में दे रखा है। ठीक है, सिंपल सी बात अपना है, सेलेक्टेड है सिलेक्शन दिलाएंगे, इंस्पेक्टर है इंस्पेक्टर बनाएंगे यहाँ पे। तो ये पूरा का पूरा एग्जाम्पल है आपका कि यदि यहाँ root x root x root x root x infinite तक है, इसकी वैल्यू वन बाई टू है, तो एक्स का मान क्या होगा। ठीक है, रिवीजन करने के लिए सबसे बेस्ट रहेगा आपके लिए, आप आराम से यहाँ से रिवीजन कर पाएंगे। तो चलिए हम लोग थोड़ा सा एक्सप्लेन करते हैं, थोड़ी बातों को यहाँ जानते हैं, समझते हैं, सीखते हैं कि हम इसे कैसे बना सकते हैं लिमिटेड टाइम के अंदर में। तो मैंने यहाँ पर कहा कि देखो यार ये हमारा रूट एक्स है, ठीक है। और ये हमारा रूट एक्स है, फिर ये हमारा रूट एक्स है, और ये हमारी कहानी जो है वो ऊपर में चलती रहेगी, और ये हमारा वन बाई टू के बराबर है, जो कि मैंने यहाँ पर सारी बातें आप लोगों को बता ही रखी है, ठीक है। अब सबसे पहली बात अगर आप यहाँ देखोगे, जैसे छोटी सी बात को हम आपको समझाते हैं इसी के अंदर में, जैसे यहीं पर हम आपको पहला स्टेप समझाते हैं, रूट एक्स के जगह पर ये रूट एक्स है, फिर ये रूट एक्स के जगह पर क्या लिख रखा है मेरे भाई, तो ये सारी बातें वन बाई टू लिख रखी है, कैसे है क्या है वो एक एक पॉइंट। <clears throat> मेरे कहने का मतलब है कि अभी आप सिर्फ इतना मान लो यहाँ पर कि ये वैल्यू जो है वो हमारा किसके बराबर है, तो ये वैल्यू हमारा एक बटे दो के बराबर है। फिर वही बात मैंने कहा कि पूरे समंदर से अगर एक बूंद पानी कम कर लो तो समंदर पे प्रभाव पड़ेगा नहीं पड़ेगा, यहाँ पे बिल्कुल भी नहीं पड़ेगा। यानी मेरे दिमाग में इतना है कि रूट एक्स का पावर रूट एक्स का पावर रूट एक्स का पावर रूट एक्स, जब इन सबको हल करने पर आएगा कितना वन बाई टू, तो मैं क्या करूंगा यहाँ पर पहले वाले को चुपचाप ऐसे रहने दूंगा ब्रैकेट के अंदर में, और बाकी लोगों को इसके ऊपर में रहने दूंगा। बाकी लोगों को बोलूंगा ये रूट एक्स हो गया, फिर ये रूट एक्स हो गया, और ये कहानी भाई चलती रहे अनंत तक, ठीक है। ये कहानी कहाँ तक चलती रहे, तो अनंत तक चलती रहे। एकदम समझाने के लिए आप लोगों को लिख रहे हैं यहाँ पे कि रूट एक्स हम यहाँ लिखेंगे, फिर पावर में रूट एक्स हो जाएगा, फिर पावर में रूट एक्स हो जाएगा, और ये कहानी जो है दोस्त अनंत तक चलता रहे, ये हमारा वन बाई टू के बराबर। मैंने कहा यार ये वैल्यू किसके बराबर है, ये वैल्यू किसके बराबर है, ये वैल्यू देखो, तो बोलोगे सर वो वैल्यू वन बाई टू के बराबर है। तो यहाँ पर ये जो पूरा का पूरा मान होता है वन बाई टू के बराबर है, तो ये पावर में जो पूरा का पूरा लिखा है इसके बराबर में हम कितना लिख दें, तो इसके जगह पे हम वन बाई टू लिख देंगे, काम खत्म यहाँ पे, ठीक है। अब देखो तो रूट एक्स का मतलब क्या होता है, एक्स का पावर वन बाई टू होता है, और इसके बाहर में कितना लगा हुआ है, तो इसके बाहर में वन बाई टू लगा है, और ये बराबर होगा किसके, तो वन बाई टू के। यहाँ पे अगर हम देखते हैं तो बोलेंगे सर एक्स का पावर वन बाई टू को वन बाई टू से गुना करिए तो वन बाई फोर हो जाएगा, और ये किसके बराबर होगा, तो वन बाई टू के पावर वन के बराबर होगा। किसके बराबर होगा, वन के। मुझे x की वैल्यू चाहिए, और x की वैल्यू जाने के लिए मेरे भाई पावर में किससे गुना करना होगा, चार से। तो अगर हम पावर में चार से गुना करेंगे तो ये हमारा x का पावर वन हो जाएगा, और यहाँ पावर में चार से गुना करेंगे तो वन बाई टू का पावर फोर हो जाएगा, वन बाई टू का पावर फोर वन बटे सोलह हो जाएगा, जो कि हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी का होना प्यार है, बिल्कुल सही उत्तर होगा। <clears throat> समझ में आ गया बात यहाँ पे, ठीक है, क्योंकि पावर में चार से मल्टीप्लाई करेंगे, यहाँ भी पावर में चार से मल्टीप्लाई करेंगे, यहाँ भी पावर में चार से मल्टीप्लाई करेंगे, चार चार को काट देगा तो पावर में वन आ जाएगा, और यहाँ पर पावर में कितना आ जाएगा चार, और दो का एक का पावर चार एक होगा, दो का पावर चार हमारा सोलह होगा, वन अपॉन सिक्सटीन जो होगा वो हमारा करेक्ट आंसर होगा, एक बटे सोलह हमारा बिल्कुल सही उत्तर होगा। अब ये बताओ मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा है, <clears throat> सारे टाइप समझ में आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं, जल्दी से फटाफट बताइए, वीडियो को थोड़ा लाइक करके बताइए यहाँ पर कि हाँ कितना समझ में आ रहा है और कितना समझ में नहीं आ रहा है, क्योंकि मैंने आपसे क्या कहा था, ये वो सवाल हैं जो परीक्षा में पूछे जाते हैं, बार बार पूछे जाते हैं और बच्चों को दिक्कत आती है।
ठीक है, यस सर, ज़बरदस्त सर, बिल्कुल बहुत शानदार भाई, बहुत शानदार, मज़ा आ रहा है। अब देखो क्या होता है कि हम जब कोई भी चीज़ सीखेंगे ना तो एकदम गहराइयों तक सीखेंगे। जैसे मैं कभी भी कोशिश करता हूँ यहाँ पर, इनफैक्ट अगर मैं कुछ पढ़ाऊँ भी तो कोशिश मेरी यही होती है कि हम आपको डेप्थ लेवल तक का नॉलेज दें। ऐसा नहीं है कि सिर्फ ऊपर ऊपर की बातें बता के और निकल जाएं यहाँ पे, ठीक है। तो जैसे मैंने अभी आपको पढ़ाया कि यदि किसी संख्या को हम अनंत तक गुना करते हैं तो उसका आंसर ए होता है, अगर हम उसे डिवाइड करते हैं तो आंसर क्यूब रूट ए होता है। लेकिन अगर वो अनंत तक गुना ना होकर कुछ पर्टिकुलर लिमिटेड टर्म्स तक यहाँ गुना हो, जैसे यहाँ रूट सात रूट सात रूट सात रूट सात रूट सात रूट सात ऐसे करके हमारा गुना हो, मतलब यहाँ पर कितने टर्म, एक दो तीन चार पाँच छः, छः बार ये गुना हो, चार बार गुना हो, तीन बार गुना हो, उसका मेरे भाई ट्रिक यहाँ पर क्या है वो भी आपके फॉर्मूला बुक में दे रखा है और बहुत ही प्यार तरीके से, बहुत ही अच्छे तरीके से सारी बातें, मतलब यूं समझ लो यहाँ पे कि हम जो पढ़ा रहे हैं वो सारा फॉर्मूला बुक ही आपको पढ़ा रहे हैं। आप यहाँ देखिए तो क्या बोला गया, तो बोला गया सर यहाँ पर समझिएगा इस बात को, सीखिएगा यहाँ पे कि अगर किसी संख्या को सर, अगर किसी संख्या को यहाँ पर, ठीक है, <clears throat> अगर किसी संख्या को हम सर गुना करते हैं यहाँ पे, ठीक है, तो अगर किसी संख्या को सर यहाँ देखिए हम गुना कर रहे हैं और एन टाइम्स गुना कर रहे हैं तो इसका रिजल्ट क्या निकल कर आ रहा है सर, यानी दो a into a into a into a, n का मतलब एन की वैल्यू तीन हो सकती है, चार हो सकती है, पाँच हो सकती है। तो उसका आंसर होता है ए का पावर टू का power n minus one divided by two का पावर एन। फिर से कहूंगा ए हो जाएगा टू का power n minus one divided by two का पावर एन। बोलोगे सर ये कैसे है, क्या है, थोड़ा समझा दीजिए, अभी समझाते हैं, ठीक है। इसके ऊपर में हमने एग्जाम्पल भी आपको दे रखा है। सबसे पहले जैसे अगर आप एग्जाम्पल की बात करोगे तो ये पूरा का पूरा मैंने आपको समझाया हुआ है। देखिए यहाँ पे कैसे केस है हमारा, क्या क्या है, <clears throat> ये पूरा आपका एग्जाम्पल हो गया, ठीक है। और हमने प्रूफ भी कर दिया यहाँ पर बच्चों को। सिंपल सी एक बात यहाँ बोली है, देखो ट्रिक के माध्यम से, कि जैसे अगर कोई हमारा एग्जाम्पल है, ए हो गया, ए हो गया, ए हो गया, ए हो गया, ए यहाँ पर कितनी बार गुना है, तो बोलोगे ए हमारा चार बार गुना है। ए कितनी बार गुना है, तो मेरे भाई चार बार आया है। तो बोलो count square root of four, या फिर आप ऐसे कह सकते हो कि सर ए कितनी बार आया है या रूट कितनी बार आया है, आप दोनों में से किसी की गिनती कर लो। तो मैंने यहाँ देख लिया रूट हमारा कितनी बार आया है, चार बार आया है। कुछ नहीं करना है, दो का पावर चार कितना होता है, सोलह। दो का पावर चार कितना होता है, सोलह, ठीक है। ये अगर मेरे भाई रूट पाँच बार आया है तो दो का पावर पाँच निकाल लो, रूट छः बार आया है तो रूट दो का पावर छः निकाल लो, रूट सात बार आया है तो दो का पावर सात निकाल लो। तो उसी तरीके से रूट हमारा चार बार आया है तो दो का पावर चार सोलह होता है। अब आंसर हमारा क्या होगा, तो आंसर होगा सर ए का पावर टू का पावर एन निकाल लीजिए, उसमें से ए घटा दीजिए, डिवाइडेड बाई टू का पावर एन। तो यहाँ पर बोला गया दो का पावर चार सोलह होता है, तो क्या बोलेंगे सर, सोलह में से एक कम कर देंगे पंद्रह और डिवाइडेड बाई सोलह, सर यही हमारा करेक्ट आंसर है। ये देखिए हमारा बिल्कुल सही उत्तर है। यानी जितनी बार रूट आएगा टू का पावर एन उतनी बार लगेगा। चार रूट आया है तो टू का पावर चार, पांच रूट आया है दो का पावर पाँच, छः रूट आया है दो का पावर छः, यहाँ पे उस तरीके से हम लिखेंगे। फिर इसमें से एक ऊपर में कम कर देंगे और नीचे एज it is लिख देंगे, हमारा आंसर आ जाएगा।
ठीक है, आप यहाँ पर देखिए तो बोलेंगे सर जैसे इसी सवाल में देखिए यहाँ पे ये हमारा कितनी बार एक दो तीन चार पाँच छः, बोलोगे सर इसको भी प्रूफ कर देंगे, बट वो फिर टाइम टेकिंग प्रोसेस हो जाएगा, पता चले खाली प्रूफ ही प्रूफ हम लोग सीख रहे हैं, ऐसा नहीं करना है। तो हम यहाँ बोलेंगे सर देखो फॉर्मूला हमारा होता है ए का पावर दो का पावर एन, उसमें से एक घटा दो और डिवाइडेड बाई दो का पावर एन। बहुत लोग क्या करते हैं माइनस वन ऊपर में कर लेते हैं, ये गलती मत करना, ठीक है। ए के जगह पर देखो तो संख्या तुम्हारी क्या है मेरे भाई, तो सात है यहाँ पे, ठीक है। दो के जगह एन का मतलब जितनी बार रूट आया है एक दो तीन चार पाँच छः, तो मेरे भाई यहाँ पर छः हो जाएगा, माइनस कितना वन डिवाइडेड बाई दो का पावर छः, ठीक है दोस्त। यहाँ पे अब यहाँ देखोगे तो सात, दो का पावर छः कितना होता है यहाँ पर चौंसठ, चौंसठ में से एक गया तो तिरसठ और बट्टे में चौंसठ, ये हमारा करेक्ट आंसर है। कौन सा ऑप्शन है? ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही उत्तर है मेरे भाई। समझ में आ गया बात यहाँ पे। तो कुछ नहीं करना होता, जब वो रूट लिमिटेड टर्म तक चला जाता है तो आंसर हमारा टू का power n minus one divided by two का पावर एन होता है, और जब वो रूट मेरे भाई अनलिमिटेड इनफाइनाइट तक रहेगा तो सिर्फ आंसर ए हमारा बन जाता है। चलिए आइए फटाक देना इसके ऊपर में एक और क्वेश्चन लगाइए जल्दी से। बारह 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 बारह, और ये बारह हमारा कितनी बार है तो छः बार है। जल्दी से बता दो कितना आंसर होगा। क्या बोलोगे? बोलोगे सर अभी हम लोग सीखे थे कि जब ये लिमिटेड टर्म तक होता है तो आंसर हमारा होता है ए का पावर दो का पावर टू एन माइनस मेरे भाई वन और डिवाइडेड बाई कितना टू का पावर एन होता है सर, ठीक है। ए के जगह पर हम कितना लिखेंगे सर, बारह लिखेंगे यहाँ पे। ए के जगह पे कितना लिखेंगे बारह, एक बार रूट, दो बार रूट, तीन बार रूट, चार बार रूट, पांच बार रूट, छह बार रूट। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा दो का पावर छः माइनस वन और डिवाइडेड बाई दो का पावर हो जाएगा हमारा छः, दो का पावर छः चौंसठ होता है। तो यहाँ पर क्या बोलोगे तो बोलोगे सर बारह, चौंसठ में से एक चला जाएगा तो तिरसठ हो जाएगा और यहाँ पर कितना हो जाएगा चौंसठ, यानी बारह का power sixty three upon sixty four, option number D for Devsena correct answer है, ठीक है। कितना हो जाएगा डी फॉर देवसेना। बहुत शानदार, गणेश कुमार, सुनीता, प्रकाश, प्रीति, अमृता, ठीक है, बहुत शानदार मेरे भाई। अब यहाँ से फिर हमारा दूसरा सीरीज होता है शुरू। आपने यहाँ पर मल्टीप्लाई देख लिया, आपने डिवाइड भी देख लिया, एक बार आपने को इनफाइनाइट टर्म तक भी देख लिया आपने, और फिर एक बार आपने उनको लिमिटेड टर्म तक देख लिया। अब आपको मेरे भाई देखने की आवश्यकता है कि अगर उनके बीच में यहाँ पर प्लस हो तो क्या होगा उत्तर। उसके बाद यहाँ पर देखने की आवश्यकता है कि अगर उनके बीच में माइनस हो तो हमारा क्या होगा। सारे क्वेश्चंस आपके पेपर में पूछे गए हैं। और दोस्त मैं आपको बता दूं कि इसमें इतने वैरायटी होते हैं, इतने वैरायटी होते हैं कि सही से ध्यान लगाकर नहीं पढ़ा गया ना, दो हज़ार परसेंट बता रहा हूँ, कंफ्यूज हो गए ही हो गए यहाँ पे, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ पर कंफ्यूज मत हो किसी भी प्रकार से, किसी भी तरीके से।
आ जाइए यहाँ पे। तो सबसे पहले हम यहाँ पर समझाते हैं इनफाइनाइट सीरीज इन एडिशन और सब्ट्रैक्शन फ्रॉम, यानी कोई भी सीरीज अगर मान लीजिए हमारी ऐड हो रही है या सब्ट्रैक्ट हो रही है तो क्या होगा। तो यहाँ पर बोला गया there are two type of question, इसमें दो प्रकार के सवाल होते हैं, ठीक है। पहला सवाल मेरे भाई एडिशन का होता है, दूसरा सवाल हमारा सब्ट्रैक्शन का होता है। और इसको हम किस तरीके से करते हैं तो देखिए, इसको हम करने का हमारा बड़ा प्यारा सा लॉजिक होता है, वो सारी बातें हम आपको बताएंगे, कई सारे एग्जाम्पल हैं, ठीक है। हमें यहाँ पर कुछ नहीं करना है, ये पूरा फॉर्मूला बुक में सारी बातें लिखी गई है। सबसे पहले एक क्वेश्चन देखो तो यहाँ प्लस का आपको क्वेश्चन दिख रहा है और दूसरा क्वेश्चन देखोगे तो आपको यहाँ माइनस का क्वेश्चन दिख रहा है। प्लस वाले में कैसे आंसर देना होता है, माइनस वाले में कैसे आंसर देना होता है, दोनों का लॉजिक बहुत ही सिंपल होता है, बहुत ही सेम होता है, एक मेरे भाई डिफरेंस नहीं होता। और वो दोनों का लॉजिक में मेरे भाई यहाँ पर कहाँ है, तो दोनों का लॉजिक यहीं पर किताब में दिया गया है। नीचे यहीं पर ये सारी बातें बताई गई हैं कि यहाँ पर क्या होता है। तो जो भी संख्या दी गया होता है, जैसे मानो यहाँ पर ये जो ए है, ये जो बीच वाली संख्या है, तो factorise A into two successive integer. Successive का मतलब इसको लगातार के किसी भी दो संख्याओं में तोड़ दीजिए, ऐसी संख्या की जिनके आपस का अंतर एक का हो। आसान भाषा में अगर हम बात करें तो, ठीक है, कि जैसे मानो अगर ये 12 है तो उसको 4 और 3 में तोड़ो, कि दो ऐसी संख्या जिन्हें गुना करने पे 12 आ जाए और आपस का अंतर एक का हो। अगर मान लो यहाँ <clears throat> मेरे भाई जो है 12 हो गया, दूसरा आप ऐसा कह सकते हो जैसे 20 है सर, 20 प्लस 20 प्लस 20 प्लस 20, तो 20 को दो ऐसी संख्याओं में तोड़ो जिनके आपस का अंतर एक हो, तो 4 और 5 मेरे भाई। अगर मान लीजिए यहाँ पर 42 है, 42 है, तो 42 को कैसे तोड़ सकते हो, 7 इंटू छः में तोड़ सकते हो, कि दो सक्सेसिव इंटीजर में हमें तोड़ना है। तो वही बात लिखा हुआ है, factorise A into two successive integer. अब आपने तोड़ लिया। अगर मेरे भाई एडिशन वाली सीरीज है तो बड़ा वाला संख्या हमारा आंसर होगा, और अगर सब्ट्रैक्शन वाली सीरीज है तो छोटा वाला संख्या हमारा आंसर होगा। एग्जाम्पल के तौर पे जैसे मानो अगर यहाँ 20 है तो 20 को आप किस तरीके से तोड़ोगे मेरे भाई, तो 20 को तोड़ोगे 4 इंटू पाँच में यहाँ पर। तो अगर प्लस की सीरीज है, प्लस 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 है, तो बड़ा वाला आंसर होगा, यानी आंसर कितना होगा, 5। और अगर मेरे भाई माइनस की सीरीज है तो छोटा वाला आंसर होगा, यानी आंसर कितना होगा, 4 होगा। थोड़ा सा हम आपको और क्लैरिफिकेशन यहाँ देते हैं और थोड़ा सा हम आपको समझाते हैं। जैसे आप लोगों को विद इन सेकंड सारा कुछ मैं कह रहा हूँ ना, सारा कुछ यहीं से आपको क्लैरिफाई करवा देंगे और सारा कुछ यहीं से आपको पढ़ा देंगे। अब जैसे यहाँ पर देख लीजिए 56 है, तो सबसे पहले 56 को दो ऐसी संख्याओं में तोड़ो जिनके आपस का अंतर एक का होगा। तोड़िए, कितना आएगा, 7 और 8, ठीक है। तो 7 और 8 आएगा मेरे भाई, तो इतना पता चल गया कि 56 को तोड़ना है तो 8 और 7 में। अब देखो बीच में किसका साइन है, प्लस का साइन है, तो अगर बीच में प्लस का साइन होता है तो बड़ी वाली संख्या आंसर होती है, यानी आंसर कितना होगा, 8 होगा। और अगर बीच में मेरे भाई माइनस का साइन होता तो कौन आंसर होता? तो छोटी वाली संख्या आंसर होती, यानी कितना होता? सात होता। उसी तरीके से अगर आप यहाँ देखते हैं तो मेरे भाई आप यहाँ पर समझ पाएंगे, जान पाएंगे, नब्बे है, नब्बे को दो ऐसी संख्याओं में तोड़ना है, गुना करने पर नब्बे आ जाए और अंतर हमारा एक का हो। तो बोलोगे सर नब्बे को हम तोड़ सकते हैं नाइन इंटू टेन में। किस में तोड़ सकते हैं? तो नाइन इंटू टेन में सर, ठीक है। अगर सर माइनस वाला यहाँ पर केस बन रहा है तो छोटी वाली संख्या आंसर होगी, और अगर सर प्लस वाला केस बन रहा है तो बड़ी वाली संख्या आंसर होगी। आप मुझे बताइए कैसा केस बन रहा है आपका? तो माइनस का केस, यानी आंसर कितना होगा सर? तो नाइन होगा, इसीलिए यहाँ पर नाइन दे रखा है। और बाकायदा डिटेल में समझा भी रखा है कि देखो छप्पन को ऐसे तोड़ते हैं, लार्जर है तो प्लस है तो बड़ी वाली संख्या आंसर होगा और माइनस है तो छोटी वाली संख्या आंसर होगा यहाँ पे, एक एक पॉइंट। तो चलिए आइए अपने सवालों पर आ <coughs> सॉरी आइए अपने सवालों पर आते हैं और ये क्वेश्चन का हमें आंसर देना है। अब आप लोग मुझे बताइए तीस को आप किस प्रकार फैक्टराइज करेंगे और इस सवाल का आंसर कितना देंगे विद इन सेकेंड। तो बोलेंगे सर ऐसे सवालों को एक मिनट में हल करने के लिए सिंपल सी बात का ध्यान रखना होता है कि इस संख्या को हमें दो ऐसी संख्याओं में तोड़ना है जिन्हें गुना करने में तीस आ जाए और उनके आपस का अंतर हमारा एक का हो। जिन्हें गुना करने में तीस आ जाए आपस का अंतर एक का हो, तो तीस को तोड़ोगे तो मेरे भाई सिक्स इंटू फाइव में कितना होगा? सिक्स इंटू फाइव में। अब सर अगर बीच में अगर सारा का सारा प्लस है तो बड़ी वाली संख्या आंसर है, यानी आंसर कितना है? तो छः है। और अगर सर बीच में माइनस होता तो छोटी वाली आंसर होती, यानी पाँच होती, और हमारा आंसर कितना होता? पाँच होता। मज़ेदार है कि नहीं है बताओ, मज़ा आ रहा है? चलो आ जाओ एक और क्वेश्चन पे। पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करते रहना भाई, ठीक है। आ जाओ जल्दी से इसका आंसर दो यहाँ पे, <clears throat> फटाफट कमेंट बॉक्स में इसका आंसर दो। चलो क्या बोलोगे? बोलोगे सर देखिए यहाँ पर बारह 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 सब में प्लस का है, यानी यहाँ पर इस संख्या को मुझे दो ऐसी संख्याओं में तोड़ना है जिसमें गुना करने में बारह आ जाए। तो हम बोलेंगे सर चार हो गया और तीन हो गया, ऐसी संख्या जिसमें आपस का अंतर हमारा एक का हो, तो चार और तीन हो गया। अब दोस्त अगर बीच में तुम्हारा प्लस आ रहा है तो बड़ी वाली संख्या आंसर होगी, यानी आंसर कितना होगा? चार। और अगर बीच में माइनस आता तो छोटी वाली संख्या होती, आंसर कितना होता? तीन। इसीलिए कह रहे हैं पसंद आए तो वीडियो को मेरे भाई लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना अगर आपको ऐसे ट्रिक्स पसंद आते हैं, मजा आते हैं तो। फटाफट मेरे भाई चलो आ जाओ एक और क्वेश्चन यहाँ पर, और ये सवाल हमारा किसका पूछा गया? तो मेंस का पूछा गया। इसका आंसर दे दो, इसका आंसर दे दो, देखते हैं इसका आंसर कितने बच्चे दे पाते हैं, ठीक है। सीजीएल मेंस तीन मार्च 2023 का पूछा गया एक प्यारा सवाल, जहां 20 माइनस बीस माइनस बीस माइनस बीस माइनस ऐसे करके पूछा गया। अब आप बोलोगे सर देखिए आप ही सिखाए थे, चाहे सीरीज प्लस की हो चाहे सीरीज माइनस की हो, इस संख्या को दो ऐसे अंकों में तोड़ना होता है जिनमें गुना करने में बीस आ जाए और आपस का अंतर एक का हो। तो गुना करने में बीस आए और आपस में एक का अंतर हो तो यानी वो पांच और चार। और कई बार तो मेरे भाई ऐसी संख्या आपको ऑप्शन ही दे देगा, यहाँ पे ऑप्शन ही देखो पांच और चार गुना करने पे बीस आ रहा है, तो खुद की बुद्धि मत लगाना।
ठीक है, तो यहाँ पर क्या मिल गया, पांच और चार मिल गया। अब बोलोगे सर अगर बीच में प्लस है तो बड़ी वाली संख्या आंसर, और बीच में माइनस है तो छोटी वाली संख्या answer, minus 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 है तो छोटी वाली आंसर होगा। और ये हमारा एक सेकंड में सवाल खत्म। बुझे कि नहीं बुझे बताओ, बुझ गए? अब देखो फिर वही बात, मैंने क्या कहा कि एक सीरीज होती है इनफाइनाइट तक, एक होती है लिमिटेड तक, एक होती है जो टूट जाती है और एक होती है जो नहीं टूटती है। अब कुछ ऐसे सवाल हम आपको दे देंगे, मतलब आपको पढ़ाएंगे भी हम और फंसाएंगे भी हम। तो पहले ये कर लो, फिर उसके बाद आपको आप फंसाने वाले सवाल हम देने वाले हैं। आ जाइए जल्दी से यहाँ पर इसका आंसर बताइए। तो इस क्वेश्चन का आंसर जल्दी से कमेंट बॉक्स में बता दीजिए। जो सिखाया है उसी के आधार पर है, जो सिखाया है उसी के आधार पर है, ठीक है। तो बयालीस माइनस बयालीस माइनस बयालीस माइनस बयालीस, क्या बयालीस को तोड़ा जा सकता है? बोलोगे हाँ सर, किसमें? छः और सात में। तो इसको तोड़िए सर थोड़ा सा, किसमें तोड़ेंगे? छः और सात में तोड़ेंगे। किसमें तोड़ेंगे सर? तो बोलेंगे सर छः और सात में तोड़ेंगे। किसमें तोड़ेंगे? फिर से पूछ रहा हूं मैं, छः और सात में यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पर बोलोगे सर ये टूटेगा सेवन में और यहाँ पर सिक्स में, ठीक है। अब हमारी सीरीज को देखिए sir, minus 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 है तो माइनस होगा तो छोटी वाली आंसर यानी कितना, छः। और अगर यहाँ प्लस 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 रहता तो आंसर कितना होता, सात होता, ठीक है। आज ये चलिए अब नेक्स्ट यहाँ देखते हैं आपको उसी में का एक और सवाल, लेकिन मैंने कहा ना पढ़ाएंगे भी हम फंसाएंगे भी हम, वो वाली बात हो जाती है। अब इस क्वेश्चन का आंसर आप कैसे दे पाएंगे? Five plus five plus five plus five, क्या आप अब इस संख्या को तोड़ सकते हैं? क्या आप अब इस संख्या को दो अंकों में तोड़ सकते हैं, किसी दो पार्ट में तोड़ सकते हैं जिन्हें गुना करने पे पांच आ जाए? क्या तोड़ पाएंगे आप? बोलेंगे सर नहीं टूटेगा। नहीं टूटेगा तो क्या सवाल को सॉल्व नहीं करेंगे? करेंगे। अब देखो बेसिक से जब जाओगे, इसका जब प्रूफ निकालोगे तो डेफिनेटली निकलेगा, क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनेगा और क्वाड्रेटिक इक्वेशन से मेरे भाई श्रीधराचार्य का फॉर्मूला लगाकर आप इसको निकाल पाओगे, ठीक है। लेकिन हमें नहीं जाना बेसिक में, हमें सिर्फ और सिर्फ अपने नियम सीखने हैं, क्योंकि पचास चीज़ें हैं मेरे भाई सीखने को। हम यहाँ किस किस का ट्रिक सीखें और क्या सीखें। तो जैसे यहाँ पर नोट नंबर टू मैंने लिखा है, और वो दोस्तों क्या लिखा है ज़रा आप लोग पढ़िए, एक एक बात इंग्लिश हिंदी में सारी बातें व्यक्त की है। मैंने यहाँ लिखा है कि if a can not be factorise into two successive integer, यदि हम ए को मेरे भाई नहीं तोड़ पाए दो इंटीजर में, नहीं टूट पाया हमारा ए, उस केस में क्या होगा? उस केस में एक जैसे प्लस की भी सीरीज बनेगी, प्लस की सीरीज हो गई और एक माइनस की भी सीरीज बनेगी, तो हम क्या करेंगे? तो उस केस में मेरे भाई यहाँ सीधा सीधा आप लोगों के लिए आंसर दे दिया है, वन प्लस फोर ए, ठीक है, प्लस है तो प्लस वन बाई टू और माइनस है तो माइनस वन बाई टू, याद रखना है यहाँ पे ये वाला फॉर्मूला, ठीक है, कि वन प्लस फोर ए उसके बाद रूट अंडर हो जाएगा हमारा यहाँ पे, और प्लस वन बाई टू या माइनस वन बाई टू, इस तरीके से याद रखेंगे। आप इसको ऐसे भी याद रख सकते हो यहाँ पे कि सर रूट अंडर कितना हो जाएगा, तो root under four a plus हमारा हो जाएगा सर वन, ठीक है, प्लस की सीरीज है तो plus one by two sir यहाँ पे, और अगर माइनस की सीरीज है तो यहाँ माइनस वन बाई टू हमारा हो जाएगा।
टिकेंगे। जैसे मान लीजिए पाँच की सीरीज है आपकी, तो वन प्लस चार इंटू पाँच, देखो चार इंटू पाँच बीस, बीस प्लस एक हमारा कितना हो जाएगा इक्कीस, और प्लस की सीरीज है तो प्लस वन बाई टू, और माइनस की सीरीज होती है तो माइनस वन बाई टू यहाँ पे। जैसे मान लीजिए यहाँ पर वन का है, one minus one minus one minus, अब क्या वन को तोड़ सकते हो दो संख्याओं में? नहीं तोड़ सकते हो, तो one plus four a minus one by two, तो one plus four a minus one by two, और ए के स्थान पर वन हो जाएगा, चार जमा एक हमारा पाँच माइनस वन बाई टू। तो ब्यूटीफुल तरीके से सारी बातों को सब कुछ मैंने जो है यहाँ बता रखा है, कहीं पर कोई परेशानी नहीं है। तो जैसे मान लीजिए मैंने कहा ना यहाँ पर, ठीक है, कि five plus five plus five plus five, जब ये संख्या सर ना टूट पाए, जब ये संख्या ना टूट पाए, ठीक है, ऐसे सवालों को मेरे भाई एक मिनट में करने के लिए हम कैसे करेंगे? तो बोलेंगे सर देखो root five root five root five root five, जब ये संख्या सर टूट ही ना पाए दो फैक्टर में, तो सीधा यहाँ पर इसका फॉर्मूला याद रखना है। फॉर्मूला क्या होता है, वन प्लस फोर ए, ठीक है, अगर मेरे भाई बीच में प्लस है तो यहाँ पर प्लस वन बाई कितना हो जाएगा, तो टू हो जाएगा। तो यहाँ बोलेंगे सर देखिए वन प्लस फोर इंटू और फाइव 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 है तो इंटू यहाँ पर फाइव और प्लस वन बाई कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा। बीस जमा एक हमारा कितना हो जाएगा, तो रूट अंडर इक्कीस और प्लस यहाँ वन डिवाइडेड बाई कितना, दो। कौन सा ऑप्शन होगा, तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। कौन सा ऑप्शन होगा मेरे भाई, तो ऑप्शन नंबर ए जो है वो हमारा क्या होगा, बिल्कुल सही उत्तर होगा। जल्दी से आ जाओ यहाँ पर इस वाले सवाल का आंसर बता दो, ठीक है। ये तो हमने पढ़ा भी दिया आपको, ये तो हमने पढ़ा भी दिया, बताइए यहाँ पर आंसर कितना होगा, बताइए। तो बोलेंगे sir one minus one minus one minus one, ये सर पूरा का पूरा यहाँ पे। अब ये one minus one minus one minus one यहाँ पर क्या है, तो हम बोलेंगे सर देखिए one minus one minus one minus one, यानी वही केस होगा सर यहाँ पर वन प्लस फोर ए, और यहाँ पर कितना होगा तो माइनस वन बाई कितना हो जाएगा सर, तो दो हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। अब यहाँ पर ए की वैल्यू हमारी कितनी है, तो वन है, तो बोलेंगे सर वन प्लस फोर का रूट अंडर हो जाएगा sir minus one divided by two यहाँ पे, जिसका आंसर कितना होगा तो root five minus one by कितना हो जाएगा सर, टू हो जाएगा। Root five minus one by कितना हो जाएगा two, option number B for Baahubali, ठीक है। तो अगर वो सीरीज मेरे भाई इनफाइनाइट तक है या फिर इनफाइनाइट को गोली मारो, अगर वो सीरीज फैक्टराइज हो सकती है तो प्लस के केस में बड़ा वाला आंसर होता है, माइनस के केस में छोटा वाला आंसर हो सकता है। लेकिन अगर उस सीरीज में इस्तेमाल संख्याओं को हम फैक्टराइज नहीं कर पाएंगे तो उस केस में हम यहाँ पर जो है इसका उपयोग कर लेंगे। दोनों के दोनों श्रीधराचार्य लगाने के बाद आए हैं, ठीक है, बस वहाँ पर फैक्टराइज हो जाता है तो सीधा बड़ा और छोटे वाले को आंसर देते हैं, और जहाँ फैक्टराइज नहीं हो पाता है तो वहाँ पर हम श्रीधराचार्य का कंसेप्ट लगाते हैं।
अब थोड़ा सा इससे ऊपर हटकर मेरे भाई कुछ इंपॉर्टेंट रिजल्ट के बारे में हम बात करेंगे, ठीक है। <clears throat> और ये इंपॉर्टेंट रिजल्ट क्या है? ये इंपॉर्टेंट रिजल्ट आपको हर जगह नहीं दिया गया होता है, हर जगह नहीं पढ़ाया गया होता है। और मेरे भाई अगर पेपर में ऐसा सवाल आ जाए तो बच्चा कंफ्यूज रहता है, परेशान रहता है। कैसे? जैसे मैं आपको एक छोटा सा क्वेश्चन दे रहा हूँ, ये देखिए पैंतीस प्लस दो रूट पैंतीस प्लस दो रूट पैंतीस प्लस दो रूट पैंतीस और ये हमारा अनंत तक है। तो मेरे भाई यहाँ पर कैसे बनाओगे? सही से देख लो, thirty five, two root thirty five, two root thirty five, two root thirty five. यानी कहने का मतलब अब तक जो हम पढ़ रहे थे वो क्या पढ़ रहे थे? तो अब तक जो पढ़ रहे थे वो ये पढ़ रहे थे कि इस रूट के बाहर कोई पहरा देने वाला नहीं था। ये रूट के बाहर एकदम मामला साफ था, कोई दिक्कत नहीं था। पैंतीस प्लस पैंतीस प्लस पैंतीस प्लस पैंतीस वाला केस हम पढ़ रहे थे। अब यहाँ पर क्या आ गया, तो एक मेरे भाई टर्म जो है यहाँ पर बी नाम का एक टर्म आ गया जो यहाँ पर अब पहरा दे रहा है। तो अब हम उसको किस तरीके से लिखेंगे, मैं आपको साथ के साथ सारी बातें जो है वो क्लियर कराते चलूंगा दोस्त, ताकि कहीं पर कोई भी परेशानी ना आए। तो यहाँ पर देखिए दो बातें होती हैं और आपको दोनों की खिचड़ी नहीं बनानी है, दोनों को अलग अलग रखना है। जैसे यहाँ पर क्या होता है, एक हमारा यहाँ पर ये हो जाए ए, फिर उसके बाद यहाँ पर हो जाए ए, फिर उसके बाद यहाँ पर हो जाए ए, और यहाँ पर ये हमारा कहाँ तक गया मेरे भाई, इनफाइनाइट तक गया। तो इसका यहाँ पर क्या होता है, आपको दोनों को समझना है, यहाँ दोनों की यहाँ ज़रूरतें समझनी है। और दूसरा केस यहाँ पर होता है ए हो गया, लेकिन यहाँ बी हो गया, फिर उसके बाद रूट अंडर ए हो गया, फिर उसके बाद यहाँ पर बी हो गया, फिर रूट अंडर ए हो गया, और ये हमारा क्या होता है, अच्छा बी जो होता है यहाँ पर ये बाहर नहीं होता है, बी जो होता है बाहर होता है। ऐसे A plus B root A हो जाएगा, फिर उसके बाद यहाँ पर फिर क्या हो जाएगा, तो बी हो जाएगा, फिर रूट ए हो जाएगा यहाँ पे, और ये मेरे भाई कहानी अनंत तक है। तो दोनों का फॉर्मूला सेम है या दोनों का फॉर्मूला अलग है, क्या है फॉर्मूला, तो समझिए यहाँ पे दोनों में थोड़ा सा डिफरेंस है और बस वो थोड़ा सा डिफरेंस ही आपको याद रखना है। इसका मैंने फॉर्मूला आपको क्या याद करवाया था, बोले थे सर यहाँ पर याद रखिएगा कितना होता है सर, फोर ए प्लस हमारा कितना होता है वन, अगर हमारी प्लस की सीरीज है तो यहाँ पर हो जाएगा, यहाँ पर फोर ए प्लस वन का रूट प्लस वन बाई कितना हो जाएगा सर, तो प्लस वन बाई टू हो जाएगा। ये याद हम करवाए थे कि फोर ए प्लस वन अगर हमारी प्लस की सीरीज है तो plus one by two, minus की सीरीज है तो माइनस बाई टू, ठीक है। अब एक छोटा सा काम करना है, इस वन के जगह पर मेरे भाई कब्जा कौन ले रखा है, बी ले रखा है। वन के जगह पर कब्जा कौन ले रखा है, बी। तो यहाँ पर भी वन के जगह पर तुम कब्जा दे दो बी को, बस इतना ही काम है भाई और कुछ नहीं है। बस इतना ही काम है कि अब यहाँ वन के जगह कब्जा किसको चला जाएगा, तो बी को चला जाएगा। तो यहाँ पर बोलोगे सर जहां पर ए है वहां हम कोई बदलाव नहीं करेंगे, ठीक है। सर यहाँ रूट के अंदर में मामला आ रहा है तो यहाँ पर हम कितना लिखेंगे, बी स्क्वायर लिखेंगे, और ये इंडिपेंडेंट है तो चुपचाप सर हम यहाँ बी लिखेंगे और डिवाइड बाई कितना करेंगे, टू करेंगे। आसान तरीका मेरे भाई याद करने का।
ठीक है, क्योंकि बी स्क्वायर का जब रूट करोगे तभी तो तुम्हें बी मिलेगा, ठीक है, अगर बी का रूट करोगे तो फिर वो रूट बी हो जाएगा ना। तो इसीलिए यहाँ पर क्या करना है, तो बोलेंगे सर अगर बाहर इसके बी या नाम का कोई व्यक्ति आ रहा है, बी नाम का कोई टर्म आ रखा है, तो यहाँ पर वन के जगह पर बी स्क्वायर हो जाएगा और बाहर वाले वन के जगह पर सर बी हो जाएगा। देख लीजिए, यही बात हमने आपको समझाया है, यही बात मैंने आपको कहा है। दो पैसे की कोई बात की बदलाव हमने नहीं किया है। प्लस वाले केस में प्लस हो जाएगा, माइनस वाले केस में माइनस हो जाएगा, एकदम घोल के पिला देंगे आपको, टेंशन मत लीजिए, ठीक है। आप भूलना भी चाहेंगे तब भी हम आपको नहीं भूलने देंगे, ये मेरा वादा है आपसे, ठीक है। <clears throat> अब यहाँ पे तो ये पूरा का पूरा केस आपका क्लियर हो गया। अब इतना जानने के बाद बच्चों के अंदर क्या होता है, पेशेंस की कमी होती है। अब पेशेंस की कमी होती है तो वो गलती क्या करते हैं, सुनो मेरी बात को, वो यहाँ पर यही गलती करते हैं। वो ये सीख लिए कि सर ये वाले ट्रिक के लिए क्या बताए हैं, तो ये वाले ट्रिक के लिए ये बताए हैं। अब इतना सुनते ही यहाँ पर ये जाकर यहाँ अप्लाई कर देते हैं कि सर हम यहाँ पर अप्लाई कर देंगे, आंसर दे देंगे, ठीक है। करो मेरे भाई, कोई दिक्कत की बात नहीं है। आप यहाँ पर बोलो, ठीक है, क्या बोलोगे सर, ये हो गया हमारा फोर ए, फिर हमारा हो जाएगा सर बी स्क्वायर प्लस हमारा बी हो जाएगा डिवाइडेड बाई टू यहाँ पे कर देंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आप लोग वैल्यू रखोगे, ए के जगह पर ये हमारा पहला वाला टर्म हमारा ए होता है, दूसरा वाला टर्म हमारा बी होता है। तो मैंने कहा भाई देखो पैंतीस का चार गुना एक सौ चालीस, ठीक है, उसके बाद बी का स्क्वायर, दो का स्क्वायर हमारा चार हो जाएगा, ठीक है भाई। उसके बाद यहाँ पर कितना हो जाएगा, प्लस का बी हो जाएगा, बी की वैल्यू दो डिवाइडेड बाई कितना दो। अब ये 144 का रूट, 144 का रूट हमारा 12, 12 प्लस दो डिवाइडेड बाई दो, तो बोलोगे 14 का आधा कितना होगा, सात होगा, और सात हमारा करेक्ट आंसर होगा। और आंसर निकाल के एकदम आप असीम लेवल की ज्ञान की प्राप्ति कर चुके हैं और बहुत खुश हो चुके हैं। बट मैं यहाँ पर क्या बोलूँगा, मैं बोलूँगा भाई ये सब फर्जी तरीका है, ऐसे नहीं करना होता। ये बताने वाला भी मैं हूँ, लेकिन फिर भी मैं क्या कह रहा हूँ कि ऐसे नहीं करना होता है। क्यों नहीं करना होता है वो समझो। मैंने मेरे भाई ये बताया है कि इसका मान ये होता है, बट मैंने ये नहीं कहा कि तुम्हें ये अप्लाई करना है। अब बोलोगे गुरुजी क्या कह रहे हो आप, है ना, कंफ्यूजन में डाल रहे हो। बिल्कुल भी नहीं, मैं सिंपल सी बात कह रहा हूँ, इसका वैल्यू इसके बराबर होता है, बट क्या करना होता है थोड़ा मेरी भी तो सुन लो, मेरी भी तो बात जान लो। करना बस मेरे भाई यहाँ पर इतना होता है कि आपको हम थोड़ा सा एक रिलेशन निकलवा दे रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। आपका रिलेशन कहीं नहीं निकलवा रहे हैं, वो शादी के बाद आप रिलेशन अपना खुद ही निकाल लोगे, अभी भी निकाल के अपना बैठे होगे, उसमें हमारा कोई योगदान नहीं है और <clears throat> उसमें आप अपना परफेक्ट हो, उसमें हमें बताने की आवश्यकता दोस्त नहीं है। हमारा जो कहना है वो यहाँ पर ये है कि जैसे देखो प्लस के लिए तुमने यहाँ पर ये लिखा, तो जैसे मान लेते हैं ये हमारा x है और x की वैल्यू प्लस में है। दूसरा मेरे भाई एक और सीरीज होगा यहाँ पे और वो हमारा y नाम का सीरीज होगा जो कि माइनस में होगा।
और वो कुछ इस प्रकार को डील करता होगा a minus b into root a, फिर हमारा हो जाएगा यहाँ पर माइनस ए इंटू इस प्रकार से करके, मतलब उसके में क्या होगा तो माइनस होगा, जहां पर ये सारे संख्या प्लस में है तो ये हमारा माइनस में होंगे। तो प्लस वाले की वैल्यू हमारी इतनी निकल कर आई है, तो माइनस वाले की वैल्यू हमारी कितनी निकल कर आएगी, तो माइनस वाले की वैल्यू जो निकल कर आएगी वो हमारा बस यहाँ लास्ट में माइनस लग जाएगा। माइनस लग जाएगा तो कितना हो जाएगा, तो four a plus b square वहां पर होगा और माइनस बी अपॉन कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। अब यहां से दो इंपॉर्टेंट बात, ठीक है, दो इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे कौन कौन सी बातें हैं वो जरा समझिए। पॉइंट नंबर वन यहाँ पे, पॉइंट नंबर वन यहाँ क्या होगा, पॉइंट नंबर वन, एक्स में से वाई को घटा दिया जाए तो क्या आएगा, यदि इस प्लस वाले सीरीज में से माइनस वाले सीरीज को घटा दिया जाए तो क्या होगा। तो बोलोगे सर देखो x माइनस वाई का मतलब यहाँ क्या होगा, और दूसरा सर इंपॉर्टेंट कि अगर हम प्लस वाले सीरीज को मल्टीप्लाई कर दें माइनस वाले सीरीज के साथ तो हमारा क्या होगा। फिर बोलोगे सर क्या खतरनाक चीज बताए हैं, देखना यहाँ पे, अगर मेरे भाई प्लस वाले में से माइनस वाले को माइनस कर दो, इसमें से आप इसको माइनस कर दो, तो ये पूरा का पूरा टर्म जो है एज it is यहाँ पर पूरा का पूरा खत्म हो जाएगा, हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा। और यहाँ क्या बचेगा, तो बोलोगे सर बी बचेगा और माइनस यहाँ कितना है मेरे भाई, तो माइनस बी बचेगा यहाँ पे। देखो मेरा क्या कहना है, इस टर्म ने इस टर्म को काट दिया तो बच गया जीरो, कितना बच गया मेरे भाई जीरो। फिर उसके बाद यहाँ पर ये जो बी है ये हमारा बी हो जाएगा माइनस मेरे भाई माइनस बी, और नीचे कितना हो जाएगा हमारा डिवाइड बाई टू हो जाएगा। तो इसीलिए ये x में से अगर आप, ये किसकी वैल्यू है तो बोलोगे सर देखो यहाँ पे ये हमारी किसकी वैल्यू है सर, पूरा पॉइंट डिटेल में मैं एक एक पॉइंट यहाँ पे सर, ये हमारी x की वैल्यू है और ये हमारी y की वैल्यू है। X में से जब y को घटाएंगे कॉमन टर्म कट जाएंगे तो ऐसा आ जाएगा sir b minus minus b और बट्टे में कितना सर यहाँ पर दो। अगर हम देखते हैं सर तो b plus b divided by कितना दो, क्योंकि माइनस माइनस प्लस, तो बोलोगे sir two b divided by two यहाँ पे, तो यहाँ कितना हो जाएगा दोस्त, यहाँ पर b हो जाएगा। बोला ना बहुत इंपॉर्टेंट बात बता रहे हैं, कितना हो जाएगा b हो जाएगा। और अगर हम x और y को मल्टीप्लाई करते हैं, यदि मैं इस संख्या को इस संख्या के साथ मल्टीप्लाई करता हूं तो ऐसे समझ लो ये x, ये मान लो कि तुम्हारा p है, p plus q और ये p minus q, तो p plus q को p minus q से गुना करने पे क्या आता है, p का स्क्वायर माइनस q का स्क्वायर। तो मेरे भाई यहाँ p plus q, p minus q, तो p का स्क्वायर माइनस q का स्क्वायर, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, तो बोलोगे सर इस संख्या का स्क्वायर यानी यहाँ पर four a plus b square का होल स्क्वायर माइनस इस संख्या का स्क्वायर यानी बी का स्क्वायर, और डिवाइडेड बाई क्या हो जाएगा, टू इंटू टू कितना हो जाएगा, तो फोर हो जाएगा। बहुत इंपॉर्टेंट रिजल्ट निकलेगा। देखो अभी यहाँ पर मेरे भाई स्क्वायर से हमारा रूट खत्म हो जाएगा तो वैल्यू हमारी बचेगी फोर ए प्लस बी का स्क्वायर तुम्हारा, और यहाँ पर कितना हो जाएगा तो माइनस बी का स्क्वायर डिवाइडेड बाई कितना फोर, ये इससे खत्म।
फोर ए को फोर से भाग करोगे तो तुम्हारा कितना आ जाएगा, ए आ जाएगा। अब हम आपको क्या सिखाना चाहते हैं, तो हम आपको ये सिखाना चाहते हैं कि जब ये हमारी सीरीज़ बन रही होती है ना, तो ये जब हमारी सीरीज़ बन रही होती है तो अगर प्लस वाले सीरीज़ को माइनस वाले सीरीज़ से मेरे भाई माइनस करेंगे तो यहाँ पर क्या होता है, तो बाद वाला टर्म हमारा आंसर हो जाता है। और अगर हम इन्हें गुना करते हैं तो गुना करते वक्त मेरे भाई क्या होता है, पहला वाला आंसर हो जाता है। इसको रिलेट कैसे करोगे, इसको रिलेट अब थोड़ा सा इस क्वेश्चन के साथ में करो। इस क्वेश्चन को मेरे भाई यहाँ पर हम बताते हैं क्या होगा, कैसे होगा, ठीक है। <clears throat> और एक और चीज़ यहाँ पे, एक और चीज़ हम आपको बताएं, एक मज़े की बात हम आपको बताएं, तो आप ऐसे समझ लेना कि सर दो संख्याओं का डिफरेंस बाद वाला है और दो संख्याओं का प्रोडक्ट हमारा ए वाला है। अब हम आपको दिखाते हैं यहाँ पर इसका मेरे भाई मज़े का बात, जो मैंने आपसे कहा था कि अभी धीरे धीरे सीखते चलो, काफ़ी कुछ आगे बढ़ते चलोगे यहाँ पे। तो जैसे अब ये क्वेश्चन है आपका, अब ये क्वेश्चन पूरा का पूरा ऐसा है, प्लस वाला है, आपको कुछ नहीं करना है, आपको मेरे भाई कुछ भी नहीं करना है यहाँ पे, ठीक है। सिर्फ और सिर्फ एक छोटा सा बात यहाँ ध्यान रखना है, और वो हमारा क्या ध्यान रखना है कि जैसे यहाँ दो प्रकार की सीरीज बनती है, एक हमारा कौन सा सीरीज बनता है, तो एक हमारा ऐसा सीरीज बनेगा जैसे यहाँ देखो पैंतीस हो गया प्लस हमारा कितना हो गया, तो मेरे भाई दो रूट पैंतीस हो गया, फिर उसके बाद यहाँ पर कितना हो गया, तो यहाँ पर दो रूट पैंतीस हो गया। मैं बस कह रहा हूँ ना, बस मेरी बात यहाँ पर सुन लेना थोड़ी देर के लिए, बस पेशेंस रख लेना, इतना रखा है तो थोड़ा देर और रख देना, फिर उसके बाद ऐसे सवालों को विद इन सेकेंड करने का हम राज बता देंगे कैसे होगा। दूसरा अगर मानिए क्वेश्चन हमारा ऐसा रहता है पैंतीस माइनस यहाँ पर दो रूट पैंतीस माइनस यहाँ पर दो रूट पैंतीस, और ये इस तरीके से मेरे भाई यहाँ पर करके ये सवाल हमारा रहता पूरा का पूरा, ये पूरा लंबे तक जाता है यहाँ पे जहाँ तक इसको जाना होता। तो मैंने आपसे यहाँ पर कहा कि देखो बात को समझना है यहाँ पर, अगर मैं इसमें से इसको घटाऊंगा x माइनस वाई लेकर आऊँगा, तो यहाँ पर x माइनस वाई की वैल्यू हमारी कितनी होगी, तो x माइनस वाई की वैल्यू यानी b का मान होगा। ये हमारा क्या है, a है, और ये हमारा क्या है, b है, यानी मेरे भाई दो होगा। और यदि मैं इसमें से इसको गुना करूँगा यहाँ पे x इंटू वाई मेरे भाई गुना करूँगा, तो वो हमारा यहाँ पर किसके बराबर होगा, तो वो हमारा a के बराबर होगा, यानी हमारा पैंतीस होगा, ठीक है। बट बात यहाँ पर ये नहीं है, बात यहाँ पर ये है कि मानो ये चीज़ और ये चीज़ ना पूछे, सिर्फ प्लस का आंसर पूछे या माइनस का आंसर पूछे, तो हम क्या करेंगे, तो हम कुछ नहीं करेंगे। बस यहाँ पर ये जो संख्या तुम्हें दिया गया है इसको इस प्रकार से यहाँ पर तोड़ो कि उनका अंतर ये दो के बराबर में आ जाए, ठीक है। मतलब यहाँ पर इसको देखो पैंतीस को कैसे बना सकते हो, वन इंटू मेरे भाई थर्टी फाइव भी लिख सकते हो और फाइव इंटू सेवन भी लिख सकते हो, लिख सकते हो यहाँ पे। तो ये पहला पॉइंट आ गया एक्स माइनस वाई और एक्स वाई। अब अगर मेरे भाई यहाँ पर देखो तो खुद ही सोचो यहाँ पर कि बोलोगे सर देखिए दो ऐसी संख्या जिसे गुना करने में पैंतीस आ रहा है और दो ऐसी संख्या जिन्हें घटाने में दो आ रहा है, तो क्या बोलोगे सर सात हो गया और पाँच हो गया, सात हो गया और पाँच हो गया, सात और पाँच को गुना करने पे पैंतीस आता है और सात में से पाँच घटाने पे दो आता है। इसका मतलब यहाँ पर यह हो गया कि प्लस वाले वैल्यू का मतलब यहाँ पर जो है x का मान सात है, y का मान पाँच है, यानी प्लस वाले का मान सात है और माइनस वाले का मान पाँच है। यही पॉइंट पर हम आना चाह रहे थे और यही पॉइंट हम आपको समझाना चाह रहे थे।
ठीक है कि ऐसे सवालों को मेरे भाई क्या करना होता है, तो ऐसे सवालों को सिंपली यहाँ पर तोड़ना होता है। कैसे तोड़ना होता है ये सारी बातें भूल जाओ, अब तक मेरे भाई क्या सीखा क्या नहीं सीखा, सिर्फ यहाँ पर ऐसे मेरे भाई यहाँ पर ये समझ लेना कि सर इसको तोड़ना होता है यहाँ पर, और कैसे तोड़ना होता है, तो दो ऐसी संख्याओं में जिनका डिफरेंस इसके बराबर में हो, दो के बराबर में हो, तो यानी सात में और मेरे भाई पाँच में। एक मिनट के अंदर बता रहा हूँ, फिर से बता रहा हूँ मेरे भाई कि ऐसे सवालों को यहाँ पर एक मिनट में कैसे करें। तो यहाँ पर जो ये संख्या दी गई है उसको इस प्रकार से तोड़िए कि यहाँ पर इसके बराबर में हो, तो यानी सात और पाँच में तोड़ेंगे। अगर प्लस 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 है तो बड़ी वाली संख्या मेरे भाई आंसर होगा, और अगर माइनस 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 है तो छोटी वाली संख्या आंसर होगा। खेल खत्म, दैट्स it, बस इतना ही है। समझ में आ गया? दोबारा से यहाँ पर एक और एग्जांपल आपको दे रहे हैं, चलिए एक और एग्जांपल समझते हैं यहाँ पे, ठीक है। और कई बार मेरे भाई वो संख्या तो तुम्हें ऑप्शन से मिल जाएगा। ये देखो 154 माइनस थ्री, 154 माइनस थ्री, 154 माइनस थ्री। अब इसको इस प्रकार से दो संख्याओं में तोड़ना है कि मल्टीप्लाई करने पे 154 आए और डिफरेंस हमारा तीन का आ जाए। लो मेरे भाई यहाँ पर तुमको जो ऑप्शन मिल गया वो यहीं से मिल गया, ग्यारह और चौदह। इनको मल्टीप्लाई कर लो तो तुम्हारा 154 आ जाएगा, और इनका डिफरेंस भी कितने का है, तीन का है। मिल गया भाई, ऑप्शन खुद बोलता है कि लो मेरे भाई वैल्यू ले लो यहाँ पे। यानी ये 154 को मुझे तोड़ना था। अब ये 154 को मुझे तोड़ना था तो 154 को मैं कैसे तोड़ूंगा, तो 14 इंटू ग्यारह में। अगर ये प्लस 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 का सीरीज है तो आंसर हमारा 14 होगा, माइनस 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 का सीरीज है तो आंसर हमारा 11 होगा। यानी प्लस के सीरीज में कौन सा आंसर होता है, बड़ी वाली संख्या। बड़ी वाली कौन है, 14। और माइनस के सीरीज में कौन सा आंसर होता है, छोटी वाली संख्या, यानी कितना है, ग्यारह। मजा आया, मजा आया तो आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए ना सर, ठीक है। फिर आराम से उसके साथ चले जाइएगा मेला घूमने, वो भी इंतजार में है, आप भी इंतजार में, और हम भी किसी के इंतजार में हैं, ठीक है। <laughs> अरे हम किसी के इंतजार में नहीं है, क्लास है हमारी, ठीक है। जल्दी से वीडियो लाइक कर दो यहाँ पे, <clears throat> ठीक। कोई दिक्कत की बात। अब यहाँ पर जैसे एक क्वेश्चन देखो, P का मान तुम्हारा ये सारा प्लस में है और यहाँ पर ये जो है तुम्हारा Q का मान है और ये सारा माइनस में है। क्वेश्चन में मेरे भाई बोला गया है P plus Q का जो मान होगा यहाँ पर वो हमारा किसके बराबर होगा। अब तो भैया खत्म कहानी। बोलोगे सर कहाँ से, आप देखिए जरा, हम इसे ग्यारह को तोड़ ही नहीं पा रहे हैं, दो ऐसी संख्या में यहाँ पे तोड़ ही नहीं पा रहे हैं कि सर जिसको यहाँ जोड़ने में या जिसको गुना करने में ग्यारह आ जाए और अंतर हमारा तीन का हो। हम बोले काहे ऐसा दिमाग लगाते हो, मत लगाओ, ठीक है। तुमको एक बात सिखाए थे, P की वैल्यू इतनी है, Q की वैल्यू इतनी है, तो याद करो मेरे भाई सबसे पहला पॉइंट आपको क्या सिखाया, तो सबसे पहला पॉइंट बोलोगे गुरुदेव आपने ये सिखाया सर P माइनस क्यू आपने सिखाया। P माइनस क्यू किसके बराबर है, B के। B का मतलब यहाँ पर ये जो पहले आता है उसे A का नाम दिया जाता है और जो बाद में आता है उसे B का नाम दिया जाता है।
पहले जो आता है वो ए का नाम होता है, जो बाद में आता है वो बी का नाम होता है। आप यहाँ पर लिख सकते हैं कि सर जो पहले आता है वो ए होता है और जो बाद में आता है सर वो हमारा बी होता है। तो अगर इनके डिफरेंस की बात करें तो बी के बराबर होगा, यानी बाद वाले के, और बाद वाले के बराबर हमारा कितना होगा, तो यानी सर हमारा तीन के बराबर होगा। और अगर हम इनके मल्टीप्लाई की बात करें तो पहले वाले संख्या के बराबर होगा ए के बराबर, ए का मतलब कितने के, ग्यारह के। अब बचपन में यार कितनी बार अलजेब्रा में पढ़ोगे, कई बार तो पढ़ चुके हो। ए माइनस बी दे दे और ए इंटू बी दे दे तो यहाँ पर ए प्लस बी निकाल सकते हैं। तो वही वाली बात है। अगर हम यहाँ बात करते हैं तो हम क्या बोलेंगे, तो बोलेंगे सर हमसे p plus Q बोला है। देखो बचपन में पढ़ते नहीं थे कि a plus B निकालना है तो क्या करेंगे, a plus B का स्क्वायर जो होता है बराबर होता है a minus B का होल स्क्वायर प्लस कितना, फोर ए बी। ठीक है कि सर a minus B का होल स्क्वायर जब तोड़ते हैं ना, देखो यहाँ पर मैं कैसे बता रहा हूँ समझो। अगर आपको a plus B का होल स्क्वायर लिखना है तो आप क्या करोगे, तो आप बोलना सर a minus B का होल स्क्वायर, ये बोलोगे a square plus B square minus two A B. अब यहाँ माइनस टू ए बी है, आपको चाहिए प्लस टू ए बी, तो माइनस टू ए बी में अगर क्या करोगे चार जोड़ोगे तो माइनस टू ए बी में चार जोड़ोगे तो वो मेरे भाई plus two A B, minus two A B में चार जोड़ो प्लस टू ए बी बन गया, जो कि इसके बराबर है। ठीक है, तो यहाँ पर p minus Q का मान दे रखा है, p into Q का मान दे रखा है, तो हमने क्या किया p plus Q का मान, तो बोलेंगे गुरुदेव p plus Q का जो होल स्क्वायर है वो बराबर है सर किसके, तो बराबर है यहाँ पर p minus Q के होल स्क्वायर प्लस किसके, तो फोर पी क्यू के। बुझे कि नहीं बुझे, तो बोलेंगे हाँ सर। तो यहाँ पर बोलेंगे p minus Q यानी तीन, तीन का होल स्क्वायर नौ, पी क्यू का मान ग्यारह, ग्यारह का चार गुना चौवालीस, चौवालीस और नौ हमारा कितना तिरपन। तो यहाँ बोलेंगे सर देखो P plus Q का whole square, P plus Q का सर कितना हो जाएगा सर होल स्क्वायर हमारा तिरपन के बराबर, तो P plus Q का जो मान होगा रूट करने पे कितना होगा, तो बोलेंगे रूट अंडर तिरपन होगा। करेक्ट आंसर यही है। कौन सा ऑप्शन है, तो डी फॉर देवसेना। समझ में आ रहा है तो वीडियो को लाइक करते चलेंगे, सब्सक्राइब करते चलेंगे। ठीक है, क्लियर है ये बात, यहाँ कोई दिक्कत की बात है? ठीक है, आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं मेरे भाई यहाँ पर, और अगला सवाल यहाँ देखते हैं। ठीक है, चलिए क्लियर है यहाँ पर ये। तो हम क्या बोलेंगे, बोलेंगे सर p minus Q का मान इतना है, p into Q का मान हमारा इतना है, तो ये वैल्यू हम इस तरीके से क्लियर है यहाँ पर ये। अब थोड़ा सा हम आपको नेक्स्ट टाइप एक और लेके चलते हैं। बोलोगे गुरुजी कितना पहेली बुझाओगे, तो बिल्कुल थोड़ा सा तो पहेलियों में गहराइयों में लेकर चलेंगे। हमने शुरू में कहा था कि कोई भी टाइप हम पढ़ाएंगे तो हम बहुत डिटेल में मेरे भाई पढ़ाएंगे यहाँ पे।
ठीक है। अब हमने जो सीरीज पढ़ा है वो लगातार या तो प्लस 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 था या फिर ऐसा था माइनस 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 था। लेकिन अगर एग्जामिनर के मन में कल के दिन खुरापाती आ जाए और ऐसा लिख दे पैंतीस प्लस दो रूट पैंतीस माइनस दो रूट पैंतीस प्लस दो रूट पैंतीस माइनस दो रूट पैंतीस, यानी सीरीज की शुरुआत हमारी प्लस से हो रही है लेकिन फिर माइनस फिर प्लस फिर माइनस फिर प्लस फिर माइनस, इस तरीके से करके, या फिर माइनस फिर प्लस फिर माइनस फिर प्लस फिर माइनस फिर प्लस, ऐसे करके। तो हम यहाँ कैसे करेंगे? तो बस मेरे भाई कुछ नहीं करना था, पीछे जहां पर आपने बी स्क्वायर याद कर रखा था ना, तो अब बी स्क्वायर के जगह पे आप उसको रिप्लेस कर दोगे माइनस थ्री बी स्क्वायर के जगह पे। कितना कर दोगे? तो माइनस थ्री बी स्क्वायर के जगह पे कर दोगे और कुछ नहीं करोगे। आप यहाँ पर देखो पीछे वाले में और इसमें मेरे भाई फर्क क्या है, हम सारा रिलेट करवा देंगे। पीछे वाले में आप यहाँ क्या लिखते थे तो बी स्क्वायर लिखते थे और अब उसके जगह पे माइनस थ्री बी स्क्वायर लिखोगे। बोलोगे सर ये कहाँ से आया? तो मेरे भाई सारे के सारे वही बात है, सारे के सारे पाइथागोरस के नियम से आए हैं, सारे पाइथागोरस के नियम से आए और कुछ नहीं है मेरे भाई, सेम कहानी। यानी हम थोड़ा सा एक बार जो है सारा का सारा आपको रिकॉल करवा देते हैं फिर से यहाँ पर, ताकि कोई परेशानी ना हो। तो क्वेश्चन नंबर वन हमारा जो बनता है वो ये बनता है। अब जो सबसे इंपॉर्टेंट बात लिख रहा हूँ बोर्ड पे वो अब लिख रहा हूँ कि क्वेश्चन नंबर वन हमारा ये बनता है कि यदि जैसे मान लीजिए यहाँ पर ए की वैल्यू है, जैसे मानो ए हो गया प्लस माइनस, मैं सारा एक ही साथ लिख रहा हूँ प्लस माइनस यहाँ पर, ठीक है, या मैं <clears throat> plus minus ही लिखता हूँ ताकि आपको रिलेट करते रहेंगे आसान तरीके से। एक हमारा ये इनफाइनाइट तक गया, ये हमारा टाइप नंबर वन हो गया। दूसरा मेरे भाई यहाँ पर ये क्वेश्चन हो गया कि जैसे मान लीजिए x की वैल्यू हो गई हमारी, ये हमारा a हो गया प्लस या माइनस होगा मेरे भाई b इंटू रूट ए, फिर उसके बाद प्लस या माइनस फिर हो जाएगा हमारा b इंटू रूट ए, और ये हमारा कहाँ तक जाएगा तो ये हमारा अनंत तक जाएगा, तो ये हमारा टाइप टू हो गया। और जो टाइप नंबर थ्री होता है जो कि हम ही आपको पढ़ा रहे हैं वो यहाँ पर ये पढ़ा रहे हैं, समझते चलिए। वो हो जाएगा यदि x की वैल्यू कुछ इस प्रकार से हो जाए कि एक सीरीज हमारा मेरे भाई प्लस में हो a into b into root a, ठीक है, और फिर दूसरी सीरीज मेरे भाई यहाँ पर माइनस में हो इस तरीके से करके, मतलब यहाँ पर इस तरीके से कि सर एक हमारा क्या हो तो सर एक हमारा प्लस दूसरा हमारा माइनस, ठीक है। तो इसमें एक वो हो गया, या फिर ये शुरुआत किससे हुई है प्लस से, अगला मेरे भाई शुरुआत यहाँ पर माइनस से भी हो सकता है। पहले ऐसा हो सकता है कि ए फिर माइनस आ जाए बी, फिर उसके बाद यहाँ पर ए आ जाए, फिर यहाँ प्लस आ जाए, ठीक है, और इस तरीके से करके दोस्त यहाँ पर कहाँ जाए तो इनफाइनाइट तक जाए। हम कैसे रिलेट करेंगे, इसका मान क्या होगा, ठीक है, इसका मान क्या होगा, इसका मान क्या होगा, इसका मान क्या होगा, सब में मात्र यहाँ पर छोटा सा फर्क है। और वो छोटा सा फर्क मेरे भाई यहाँ पर क्या है, वॉइस का क्या इशू आ रहा है, वॉइस का क्या इशू आ रहा है एक बार देखना है यहाँ पे, वॉइस क्या है, क्लियर नहीं है क्या? <clears throat> वॉइस क्या है मेरे भाई, क्लियर नहीं है?
वॉइस क्या है, क्लियर नहीं है, एक बार बताना जरा। वॉइस फाइन है ना, ठीक है। तो यहाँ पर कुल मिलाकर तीन पार्ट हो जाते हैं, पार्ट नंबर वन हो जाता है, पार्ट नंबर टू हो जाता है, पार्ट नंबर तीन हो जाता है। और यहाँ पर तीनों को लास्ट में समराइज में कर रहा हूँ। इसके लिए यहाँ पर x की वैल्यू को आपको याद रखना है, और क्या याद रखना है तो बोलोगे सर फोर ए प्लस यहाँ पर वन, ठीक है, अगर प्लस है तो प्लस आएगा, माइनस है तो माइनस आएगा, वन डिवाइडेड बाई कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा सर। अब जैसे यहाँ पर क्या हुआ सर कि यहाँ इसके जगह पर b multiply हुआ, तो हम भी अपने आंसर में यहाँ पर क्या करेंगे तो b multiply करेंगे। तो यहाँ पर हमारा क्या हो जाएगा, तो यहाँ पर हो जाएगा सर यहाँ फोर ए, उसके बाद यहाँ पर कितना, जहाँ वन है सर वहां पर कितना आएगा तो b का स्क्वायर आ जाएगा, और प्लस है तो प्लस, माइनस है तो माइनस, डिवाइडेड बाई कितना हो जाएगा सर तो दो हो जाएगा सर। नेक्स्ट लेवल की बात है। और यहाँ वन नहीं होगा, कितना होगा, बी होगा, बाहर मेरे भाई बी रहेगा और नहीं, और यहाँ पर अंदर कितना हो जाएगा तो बी स्क्वायर हो जाएगा। क्लियर है ये बात यहाँ पे। अब बोलोगे सर ये देखो, या तो प्लस की सीरीज हो तो प्लस लगाना, माइनस की सीरीज हो तो माइनस लगाना। सबसे खतरनाक तीसरा वाला है यहाँ पे, एक प्लस दूसरा माइनस, एक प्लस दूसरा माइनस, उस केस में क्या करोगे तो उस केस में मेरे भाई यहाँ पर प्लस की वैल्यू अगर तुम्हें बतानी है, बस यहाँ पर एक और चेंज, जैसे वन को बदल के बी स्क्वायर किया था, अब बी स्क्वायर को बदल के माइनस थ्री बी स्क्वायर कर देना, बस उतना ही मेरे भाई काम खत्म, ठीक है। और ये कितना हो जाएगा तो बोलोगे सर फोर ए माइनस हमारा थ्री बी स्क्वायर हो जाएगा यहाँ पे, और उसके बाद यहाँ पर सर अगर प्लस है तो प्लस बी हो जाएगा, और डिवाइडेड बाई मेरे भाई कितना तो दो। यहाँ पर कोई बदलाव नहीं होगा, वहाँ बी है तो बी ही रहेगा। आप ये सारे केसेस देख लो, ये सारे केसेस देख लो मेरे भाई, यहाँ पे कोई बदलाव नहीं, मतलब ये नेक्स्ट लेवल का क्वेश्चन है जो आपको कहीं पर भी नहीं मिलेगा। उसी तरीके से अगर हम यहाँ बात करते हैं तो यहाँ x की वैल्यू हमारी कितनी हो जाएगी तो बोलेंगे सर यहाँ पर फोर ए हो जाएगा, उसके बाद यहाँ माइनस का थ्री बी स्क्वायर हो जाएगा, और अगर माइनस है तो यहाँ क्या बोलेंगे माइनस बी अपॉन टू। ये मेरे भाई बस इसका लास्ट लेवल था, और किसका यहाँ पर तो घातांक और सरणी का जो सीरीज वाले क्वेश्चन होते हैं और जो रूट में होते हैं, इसलिए मैंने कहा मुझे कम से कम दो क्लासेस चाहिए यहाँ पर पूरा का पूरा पढ़ाने के लिए, ठीक है। तो ये हमारा नेक्स्ट टाइप हो गया। अब यहाँ पर अगर हम बात करते हैं तो उसी प्रकार का ये क्वेश्चन नंबर सत्रह है, seven plus two root seven minus two root seven plus two root, देखिए यहाँ पर एक प्लस में माइनस में प्लस में माइनस में प्लस में माइनस में, तो ये सीरीज हमारी प्लस माइनस प्लस माइनस चल रही है। अब ये सीरीज हमारी plus minus plus minus plus minus चल रही है, तो प्लस वाले के केस में यहाँ पर जैसे मानो ये एक्स का मान है, तो हम एक्स की वैल्यू हम कितनी देंगे दोस्तों, तो एक्स की वैल्यू हम बोलेंगे सर फोर ए माइनस कितना हो जाएगा सर थ्री बी स्क्वायर, और अगर प्लस की सीरीज है तो प्लस कितना हो जाएगा b upon two. Within second answer लेकर आ सकते हैं सर। ए का मान हमारा कितना है तो ए का मान है, ये देखो पहली जो संख्या आती है वो ए कहलाता है और बाद में जो संख्या आता है वो बी कहलाता है।
तो पहली संख्या सात है, सात इंटू चार हमारा हो जाएगा अट्ठाईस, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर बी स्क्वायर का तीन गुना, तो यहाँ दो का स्क्वायर चार, चार का तीन गुना मेरे भाई हो जाएगा बारह, ठीक है भाई। यहाँ पर बहुत आसान तरीके से बना सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। बी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, दो डिवाइडेड बाई यहाँ पर दो, अट्ठाईस में से बारह गया सोलह, सोलह का रूट हमारा हो जाएगा चार, चार प्लस दो डिवाइडेड बाई दो, छः का आधा कितना होता है, तीन होता है। कौन सा ऑप्शन होगा, option number D for Devsena, ठीक है। आपको क्या करना है, तो आपको यहाँ पर इस पर्टिकुलर चीज़ का स्क्रीनशॉट ले लीजिए और मेरे भाई अपना वॉलपेपर लगा लीजिएगा लैपटॉप में, मोबाइल में या कुछ भी अगले तीन से चार दिनों के लिए, ताकि उसके बाद आप इसे नहीं भूल पाएँ, कहीं पर आपको कोई परेशानी नहीं हो, ठीक है। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। <clears throat> अब ये जो बुक है, बच्चे तब से पूछ रहे हैं कि सर ये बुक कहाँ मिलेगी, तो सबसे पहले मेरे भाई यहाँ पर ये जो बुक है, आप लोगों ने इतना ज़्यादा प्यार दिया है कि आप सिर्फ और सिर्फ मेरे भाई यहाँ पर अमेजन खोलिए। देखिए फ्लिपकार्ट पर किताब महंगी मिल रही है और उसमें मेरे भाई यहाँ पर मेरा रोल नहीं है, फ्लिपकार्ट वाले थोड़े से बदमाश हो गए हैं, ठीक है। यहाँ पर अपने बिजनेस के चक्कर में थोड़े से ज़्यादा हो गए हैं और बच्चों को यहाँ पर जो है एक तरीके से बेनिफिट पहले पहुंचाते थे, अब थोड़ा सा बेनिफिट नहीं पहुंचा रहे हैं। कोई बात नहीं, कुछ टाइम में हो जाएगा रिकवर। तो अमेजन पे मेरे भाई बढ़िया है, आप यहाँ पर एक तरीके से देख सकते हो। अमेजन पर जाकर सिर्फ और सिर्फ aditya ranjan टाइप करना, अपना नाम टाइप करना, अपनी पहली किताब मेरे भाई, मेरा मतलब अपना नहीं मेरा नाम टाइप करना, तो किताब तुम्हें मिल जाएगी ब्रह्मास्त्र। और यहाँ पर पूरी की पूरी ब्रह्मास्त्र जो है वो hashtag one seller in books है यहाँ पे, मतलब पूरे भारत में कोई भी किताब अगर है मेरे भाई तो नंबर वन पे अपनी ब्रह्मास्त्र चल रही है, hashtag one formula book second edition, ठीक है। तो ये हमारी पूरी की पूरी किताब है और आप यहाँ से मेरे भाई एक सौ अस्सी रुपये में ये किताब को मंगा सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। जो नॉन प्राइम वाले बच्चे हैं उनके लिए डिलीवरी चार्ज लगेगा चालीस रुपये, लेकिन अगर पाँच सौ से ऊपर का सामान खरीदोगे तो वो भी तुम्हारा डिलीवरी चार्ज नहीं लगने वाला है। सबसे बड़ी बात आज मैं आपको बताऊं तो कल रात को भी मैंने टेलीग्राम पर शेयर किया था और एक चीज़ देखकर जो दिल है वो एकदम गदगद हो गया, और वो मेरे भाई क्या हो गया यहाँ पर, तो आप यहाँ पर देखिए रेटिंग, ठीक है। बच्चों की जो ये रेटिंग आई है ना, इतनी प्यारी रेटिंग है, इतनी प्यारी रेटिंग है मेरे भाई यहाँ पर कि 96% जो हमारी रेटिंग है वो फाइव स्टार है। ये एक परसेंट किसी ने बदमाशी की होगी पक्का, यहाँ पर कोई एक यूज़र होगा जिसने ज़बरदस्ती का यहाँ पर जाके वन स्टार की रेटिंग मारी होगी, ठीक है। बाकी सुबह तक जहाँ तक मैंने देखा था पूरी की पूरी हंड्रेड परसेंट जो रेटिंग है हमारी वो फाइव स्टार थी। कुछ लोग होते हैं जो जलते हैं किताबों को देख के कि ऐसे कैसे हो गया, तो वो जाकर ज़बरदस्ती बदमाशी करेंगे यहाँ पे, ठीक है। हालांकि उस भाई ने अभी तक किताब मंगाई नहीं होगी। और बाकी बच्चों की जो रिव्यू है, आप यहाँ पर रिव्यू देख सकते हैं, रिव्यू भी बहुत शानदार तरीके से बच्चों ने दे रखा है। आप यहाँ पर रिव्यू पढ़िए, जैसे ये मुलायम सिंह है, इन्होंने किताब को ऑर्डर किया, रोहित बाराक ने किया, जय ने किया। यहाँ पर हर एक बच्चा जो पर्टिकुलरली यहाँ पर पढ़ चुका है ना एक बार, आप उसके रिव्यू को देखो, इतना मेरे भाई यहाँ पर अच्छा लगेगा ना बच्चों के रिव्यू, दिल खुश हो जाएगा। कल रात को मैं जब रिव्यू पढ़ रहा था ना, मतलब लगा कि यार जो हमने बनाया है ना वो वाकई में काफ़ी प्रीशियस चीज़ हमने बनाई है और बच्चों को मेरे भाई यहाँ पर फ़ायदा पहुँच रहा है। बच्चे पढ़ रहे हैं यहाँ पर, उसके बाद रिव्यू दे रहे हैं, ठीक है। और इन्हीं रिव्यूज़ में मेरे भाई लिखा हुआ था कि जिस तरीके की किताब बनाई गई है उस हिसाब से तो इसकी कीमत जो है वो काफ़ी कम है, काफ़ी कम यहाँ पे। तो बच्चों को अच्छा लगा यार, मतलब मज़ा आ रहा है।
मैं भी काफ़ी रिव्यू सुबह से पढ़ रहा था, दिल खुश हो गया। तो आप यहाँ से कहाँ से मंगा सकते हो? अमेजन से, और इसका जो लिंक है वो हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। <clears throat> ठीक है, जितनी बातें मैंने पढ़ाई है सारी बातें हैं आपके उसके अंदर में। आ जाइए, तो अब थोड़ा सा यहाँ पर जो है चलते हैं और नेक्स्ट टाइप को हम सीखते हैं। उसी के ऊपर में एक दो क्वेश्चन की प्रैक्टिस हम और करते हैं ताकि हम और बढ़िया तरीके से यहाँ जान पाएँ, सीख पाएँ यहाँ पे। ठीक है, तो अभी हम तीन क्वेश्चन और मंगा दिए हैं आप लोगों के लिए, सत्रह से लेकर बीस तक सवाल यहाँ पे, ताकि फटाफट ये तीन क्वेश्चन हम लोग कर लें। और जैसे सत्रह नंबर सवाल हमने सीखा, हमने जाना यहाँ पे, तो उसके बाद यहाँ पर इसके आगे के सारे भाग को हम जाने, अठारह उन्नीस बीस इसके ऊपर में और प्रैक्टिस हम कर लें यहाँ पे। <clears throat> ठीक है, आ जाओ, डे थ्री हमारा हो गया ना, ये सत्रह से बीस हम कर चुके हैं, आगे बढ़िए। तो यहाँ पर जो है हम जो ये कंसेप्ट हमने सीखा है, तो ये आ जाओ। अभी क्लास के बाद इस सेशन की हम आपको पीडीएफ जो है वो दे देंगे, ठीक है, क्योंकि पहले दो क्लासेस का जो पीडीएफ था वो आपका उसमें दिया गया था, ठीक है, फॉर्मूला बुक के पीडीएफ में, इसका मेरे भाई नहीं दिया गया होगा, तो आ जाओ। अब यहाँ पर सेम उसी तरीके से है, देखो सही से। अब ये सीरीज आपका माइनस से स्टार्ट हो रही है, फिर प्लस, फिर माइनस, फिर प्लस, ये हमारा minus plus minus plus minus plus है। हम इसे किस प्रकार बोलेंगे, तो हम इसे ऐसे बोलेंगे सर अभी हम इसका आंसर जाने हैं और इसका आंसर हमारा क्या है, तो बोलेंगे सर देखिए रूट अंडर लगाना है, फोर ए लगाना है, प्लस माइनस की सीरीज होती है तो माइनस का थ्री बी स्क्वायर लगाना है, ठीक है। शुरुआत अगर माइनस से है तो यहाँ पर माइनस बी लगाएंगे और डिवाइड बाई कितना करेंगे सर, दो करेंगे। इज्जत से चुपचाप मान रखेंगे, पहले जो आता है सर उसे ए कहते हैं, बाद में जो आता है सर उसे बी कहते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो ए की वैल्यू हमारा तेरह है तो तेरह का चार गुना हमारा बावन हो जाएगा सर, और बी का मान हमारा तीन है, नौ का तीन गुना मेरे भाई सत्ताईस हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। माइनस हमारा कितना हो जाएगा, तो माइनस हमारा हो जाएगा तीन बट्टे में कितना हो जाएगा दो, बावन से सत्ताईस पच्चीस, पच्चीस का रूट हम करेंगे तो कितना हो जाएगा, पच्चीस का रूट करेंगे तो पाँच, पाँच माइनस तीन बट्टे में दो, दो बट्टे दो यानी दो बट्टे दो का मतलब कितना होता है, एक होता है। कौन सा ऑप्शन है, तो option number B for Baahubali correct answer है। समझ में आ गया बात यहाँ पे, कितना आंसर होगा, तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो बिल्कुल सही उत्तर होगा, ठीक है। आ जाओ चलो, तो मेरे भाई आज के लिए इतना ही है और बाकी जो सवाल हम लोग करेंगे वो यहाँ पर करेंगे अगले सेशन में, ठीक है। यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन जो करेंगे वो क्या करेंगे, अगले सेशन में करेंगे। आज के लिए इतना बहुत बहुत काफी है, ठीक है। तो यहाँ पर जो आज का सेशन है मेरे भाई उसका पीडीएफ आप लोगों को कहाँ से मिल जाएगा, तो टेलीग्राम से मिल जाएगा। यहाँ पर हमारे दोनों टेलीग्राम है, rankers gurukul और maths by aditya ranjan. आज आपके सेशन की पूरी की पूरी पीडीएफ जो है यहाँ से डाउनलोड कर पाओगे। उसके अलावा मेरे भाई बच्चों को अगर बैच के बारे में चाहिए तो देखो हमारे दो तरह का बैच चलता है, <clears throat> ठीक है। मैथ्स में मैंने मेरे भाई कंप्लीट मैथ मैंने पढ़ा रखा है। अगर जिस बच्चे को अपने हिसाब से अपना सिलेबस कंप्लीट करना है तो वो मैथ्स का मेरा रिकॉर्डेड बैच ले सकता है और वहाँ से कंप्लीट कर सकता है। रिकॉर्डेड बैच जो है वो हमने पढ़ा रखा है कहाँ पे, तो rg vikramjeet एप्लीकेशन पे।
ठीक है, ये rg vikramjeet एप्लीकेशन आप इंस्टॉल करिए और यहाँ से रिकॉर्डेड बैच में एनरोल करिए और पूरे भारत में काफ़ी कम फीस इसकी छः सौ निन्यानवे रुपये में कंप्लीट बैच आपको मिल जाएगा और यहाँ से मेरे भाई आप अपनी तैयारी कर पाएंगे। ठीक है, दूसरा जो हमारा बैच चलता है वो हमारा चलता है लाइव बैच, और ये लाइव बैच की जो टाइमिंग होती है वो हमारी डेली शाम को होती है, दो टाइम पर इसकी क्लासेस चल रही होती हैं। ठीक, और ये लाइव बैच भी आप ले सकते हैं हमारा rg vikramjeet एप्लीकेशन से। इसकी वैलिडिटी दो साल की होती है और ये फीस हमारी आठ सौ नौ सौ निन्यानवे होती है। जिस तरीके से मेरा मैथ का लाइव बैच है वैसे ही रीजनिंग का भी लाइव बैच होता है, इंग्लिश का भी लाइव बैच होता है, जीएस का भी लाइव बैच होता है। हर एक लाइव बैच आपको हज़ार हज़ार में मिलता है, लेकिन अगर अब मेरे भाई आप इकट्ठा कॉम्बो लेते हो तो आपको चार हज़ार के ना जगह पे मेरे भाई सत्ताईस सौ में आपको पूरा का पूरा बैच मिल जाता है। मैं बोलूँगा कि अगर आप मैथ्स लेना ही चाहते हैं, लाइव बैच ही लेना चाहते हैं, तो लाइव की जगह कॉम्बो ले लीजिए, आपको सही रहेगा, सारे सब्जेक्ट आपको एक साथ मिल जाएंगे, तैयारी भी आपकी अच्छी हो जाएगी। करना क्या है तो rg vikramjeet एप्लीकेशन इंस्टॉल करना है और किसी प्रकार की इंक्वायरी आएगी तो इस नंबर पे मेरे भाई बात करना है। आज जो हमारा था पार्ट वो surds and indices का पार्ट नंबर वन था, जहां मैंने जीरो लेवल से शुरू किया और खत्म आपको हीरो लेवल पर किया है, वो तो बताने की आवश्यकता नहीं है। कल जो मैं आपको पढ़ाऊंगा मेरे भाई यहाँ पर वो हम पार्ट नंबर टू पढ़ाएंगे और उस पार्ट नंबर टू पर भी बिल्कुल शून्य लेवल से शुरू करेंगे। कंपेरिजन ऑफ फ्रैक्शंस हो गया, कंपेरिजन ऑफ नंबर हो गया और खत्म उसको अच्छे लेवल पे करेंगे। ठीक है, तो हम इतना मान के चलते हैं कि आप लोग पढ़ाई करके आएंगे, आप लोग रिवाइज करके आएंगे आज के सेशन को, ताकि कल हम लोग और भौकाल मचा पाए। देखो कुछ सीखना है अच्छा ना तो जुड़ना पड़ेगा सेशन में साथ में। आज विदेश विजयदशमी है, मैं नहीं गया बाहर यार, मेरा भी तो मन था कि हम भी परिवार के साथ बाहर जाएं घूमने। ठीक है, भाई भी थी मेरे आई थी, सिस्टर भी मेरी आई थी, मम्मी भी थी यहाँ पे, लेकिन हमने सोचा पहले हमारा कर्तव्य जो है वो सबसे बड़ा होता है, उसके बाद बाकी चीज़ें होती हैं जीवन में यहाँ पे। ठीक है, आज मेरे भाई हम कामयाब हो गए, इसका मतलब ये नहीं कि ठीक है हमारा अधिकार हो गया घूमने का यहाँ पे। जिस दिन हमने कलम पकड़ा उस कलम के साथ साथ हमारे पास है ना, ये कलम के साथ साथ हमारे पास काफ़ी सारे कर्तव्य भी आ गए। और कर्तव्य यहाँ पर यह आ गया कि ठीक है हमारा त्यौहार बाद में होगा, जब तक आपके चेहरे पर खुशियाँ ना ला दें, जब तक आपके चेहरे पर मुस्कान ना ला दें, तब तक हमारे लिए वो त्यौहार त्यौहार नहीं रहता है। ठीक है, कहीं पर भी अगर कोई भी इवेंट आता है, कोई भी ओकेजन आता है, कोई भी फेस्टिवल आता है, तो पहले आपके लिए, आप लोगों के मन के लिए मेरे भाई ख्याल आता है कि हाँ पहले आप लोगों के लिए हम क्या कर पाएँ, फिर बाद में अपने लिए मन में ख्याल आता है। तो वही बात है, आज के दिन बस मैं आप लोगों से इतना बोलूँगा कि शपथ ले लीजिए, मन के अंदर ही अपने आप से ही ले लीजिए कि आज इस विजयदशमी में जैसे बुराई की हार होकर अच्छाई की जीत होती है, तो हम बेरोजगारी की हार करके मेरे भाई रोजगार की हम जीत करेंगे, अपने आप को एक सफल इंसान बनाएंगे, अपने आप को एक कामयाब इंसान बनाएंगे। ठीक है, तब तक सेलिब्रेट नहीं करिए बहुत ज़्यादा यहाँ पर जब तक आप अपने आप को और बेहतर ना कर पाएँ, आप अपने आप को और अच्छा ना कर पाएँ। मैं ये नहीं बोलूँगा नौकरी ना मिले तो एकदम तुम जीवन में सारी खुशियाँ छोड़ दो, त्याग दो, जीना छोड़ दो, मर जाओ, ऐसी बिल्कुल भी कोई बात नहीं है। लेकिन हाँ मेरे भाई, जब कोई चीज़ आप अटेंड कर लेते हो ना तो उसके बाद सेलिब्रेट करने का जो मज़ा होता है वो कुछ और होता है।
तो इसलिए मैं बोलूँगा अभी थोड़ा पेशेंस रखो, अपने आप को बनाने पर काम करो, दुनिया के फालतू के चोचलेबाजी पर ध्यान ना दो, कौन क्या बोल रहा है क्या नहीं बोल रहा है, सिर्फ अपने आप पर मेहनत करो, अपने आप पर फोकस करो, ठीक है। आपके साथ आप हो, आपके साथ मैं हूँ, बस अपनी तैयारी में लग जाना है। जहाँ आपको आवश्यकता पड़ेगी, जिस तरह से आवश्यकता पड़ेगी, आप कमेंट बॉक्स में लिखते रहना, सर ये वाला टॉपिक करवा दीजिए, ऐसे टॉपिक करवा दीजिए, इस लेवल के क्वेश्चन करवा दीजिए, हम सारे करवा देंगे, ठीक है। बस एक हमारा कंडीशन ये रहेगा कि आप भी हमारे साथ अगर मेहनत करने को तैयार हैं तो हम आप लोगों को बहुत आगे बढ़ा देंगे, और अगर आप मेरे भाई मेहनत नहीं करेंगे तो फिर उसके बाद मैं क्या, दुनिया का कोई भी इंसान आपको आगे नहीं बढ़ा पाएगा, ठीक है। बाकी लोग अभी घूम रहे हैं, उनको घूमने दीजिए, कोई दिक्कत की बात नहीं है, अच्छी बात है, मन थोड़ा उनका खुश रहेगा, क्या पता कल और ज़्यादा पढ़ाई कर लें। बट जो आज आपने सीखा है शायद वो वो मिस करके चले गए, और अगर इसमें से एक भी क्वेश्चन आ गया तो यहाँ पर आप उन कई हज़ारों बच्चों से आज आप बहुत आगे बढ़ चुके हैं, ये बात आप मन में ध्यान में रखिए। बस जो आज डेडिकेशन आपने दिखाया लाइव रहकर, ऐसा ही डेडिकेशन आप लोग डेली दिखाते रहो, और ऐसा ही डेडिकेशन हम भी दुआ करेंगे भगवान से कि हमारी सेहत अच्छी रखे और हम भी ऐसा डेडिकेशन डेली दिखाते रहें। मन लगाकर पढ़ाई करिए भाई, ठीक है, क्योंकि जिसने अपने आप की कदर नहीं की है तो दुनिया उसकी कदर नहीं करती है, ठीक है। तो लोगों को खुश खुश करने के चक्कर में मत रहो, ठीक है। यहाँ पे किसी के पीछे मत भागो, अपने आप की अपनी वैल्यू बनाओ, अपना ब्रांड वैल्यू बनाओ, ठीक है। थोड़ा सा थोड़ा सा दबो अभी, कोई दिक्कत नहीं है, बट जब उभरोगे तो खतरनाक लेवल का उभरोगे, ठीक है। तो मेहनत करो, चलो आगे बढ़ते हैं और मिलकर तहलका मचाते हैं, कल के सेशन में आग लगाते हैं, ठीक है। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार, thank you.